मोदी या योगी दोनों में से किसको ज़्यादा पसंद करते हैं आप?
तो मोदी जी जो हैं वो राम है, योगी जी को हनुमान मान लीजिए। देवाधिदेव महादेव का भक्त हूँ मैं, मंडे का फास्ट रखता हूँ छः साल की उम्र। और मुझे आप सरप्राइज करेंगे, इंजीनियरिंग के एग्जाम भी सपने में दिख जाते थे।
मैंने सुना है कि आपके साथ हमेशा एक भूत चलता था और आपकी भूत से फ़ोन पर बात होती थी। नहीं, वो आपको दिखते थे?
और हाँ, मेरे साथ गाड़ी में बैठते थे।
हम्म।
मैं जब छात्र संघ का अध्यक्ष था, तो ये बात है 2006 की, तो 2005 में मेरे पास आए वो और 2006 तक मेरे साथ रहे और मेरी गाड़ी में चलते थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कई बड़ी मदद मेरी की। अंग्रेजों की कब्रें हमने उखाड़ दी थी, तो अखिलेश जी इस बात को लेकर के बहुत उनको, मुझे लगता है ऐसा प्रोफेसर साहब ने कहा होगा, उन्हें किसी ने बताया कि मुसलमानों की कब्र पाड़ दी। जिस दिन गाय कटनी बंद हो जाएगी, मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ इस बात को, गोहत्या बंद हो जाएगी और राष्ट्रमाता गाय को घोषित कर दिया जाएगा, उस दिन भारत विश्व गुरु बन जाएगा।
हम्म।
उसमें दस साल नहीं लगेंगे।
हम्म। कोई लोनी में मुकदमा भी कायम हुआ था। क्या था पूरा मामला वो?
तो मुझ पर एफ आई आर हुई। एफ I R होने के बाद हमने गिरफ्तारी की बात की तो हमारे साथ पचासों हजार लोग इकट्ठे हो गए, कई जिलों की पुलिस को आना पड़ा।
हम्म।
तो इस बात को हमने सदन में रखना चाहा और जब सदन में रखा तो सारे जितने साथी थे हमारे, उन्हें लगा और वो घटनाक्रम हुआ कि भाई उसमें दो दिन तक हमारे साथ दो सौ पचानवे विधायक साथ में रहे कि भाई ये गलत हो रहा है।
हम्म। हम्म।
आज मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में अगर अयोध्या जी के बाद रामराज है तो लोनी में है।
नमस्कार, मैं हूं Anurag chaddha. मेरे show uncut with Anurag Chaddha में आज भारतीय जनता party के वो विधायक हैं जो हमेशा अपने ही party के खिलाफ बोलते हैं, अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ बोलते हैं, अधिकारियों को नकारा बताते हैं। एक आंकड़े के मुताबिक जो हमारे देश में सबसे ज़्यादा विवादित विधायक हैं, मुझे लगता है कि नंबर वन की गिनती उन्हीं की होती होगी। nand kishor gurjar जी, बहुत बहुत धन्यवाद सबसे पहले तो आपका मेरे show में आने के लिए।
जी, thank you, thank you, thank you.
और सबसे पहला सवाल यही है, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ, आप सुनाइए।
आजकल किसके संपर्क में चल रहे हैं?
नहीं, मैं संपर्क में नहीं रहता किसी के, मैं भगवान के संपर्क में रहता हूँ और जनता के संपर्क में रहता हूँ।
ये बताइए कि जो आप बयान देते हैं, क्या ये आपकी रणनीति है या शुरू से आपको ये आदत है इस तरह के बयान देने की कि भाई मैं लाइमलाइट में रहूँगा, चर्चा में रहूँगा, मीडिया की सुर्खियाँ बनता रहूँगा?
मेरा कोई भी बयान party के खिलाफ आज तक नहीं आया।
हम्म।
आपने कहा ना, अधिकारी के खिलाफ हो सकता है, किसी विचार के खिलाफ हो सकता है, लेकिन भारतीय जनता party के खिलाफ एक भी बयान मेरा आज तक नहीं आया होगा।
हम्म। हम्म।
मैं संगठन का कार्यकर्ता रहा हूँ और जो मैं बयान देता हूँ कोई ऐसा नहीं है, वो उसके पीछे जनता का हित होता है, देश का हित होता है और जिस बात को मैंने आज तक कहा वो प्रमाणिक रही है।
हम्म। हम्म।
मैं party के तमाम युवा मोर्चा की राष्ट्रीय टीम से लेकर के किसान मोर्चा की राष्ट्रीय टीम, भारतीय जनता party का जिलाध्यक्ष रहा हूँ, बागपत जिले का इंचार्ज रहा हूँ, क्षेत्रीय समिति में रहा हूँ, तमाम पदों पर रहा हूँ, लेकिन ऐसा कभी एक सिंगल वर्ड नहीं हो सकता कि party के लिए party, भारतीय जनता party केवल party नहीं है।
हम्म। हम्म।
भाजपा में काम करना ये काम भगवान का काम है और देश का काम करना है।
आप मुख्यमंत्री के फैसलों के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। आप कहते हैं कि कमिश्नरी सिस्टम हटा देना चाहिए, एसएसपी सिस्टम दोबारा से लौटना चाहिए। मुख्यमंत्री के खिलाफ बोलना क्या पार्टी के खिलाफ बोलने जैसा नहीं है?
देखिए, मुख्यमंत्री के खिलाफ, पार्टी के खिलाफ बोलना कभी नहीं हो सकता।
हाँ।
मुख्यमंत्री के खिलाफ हम कभी बोलते भी नहीं हैं।
हाँ।
हम माननीय योगी जी के खिलाफ कभी नहीं बोले हैं। जो अधिकारी आज भी सपा और बसपा की या अन्य पार्टियों की मानसिकता के हैं, जो उस टाइम में भर्ती हुए थे और उनके द्वारा ऑबलाइज हैं, वो जब जनता के साथ अन्याय करते हैं, अत्याचार करते हैं, तो जहाँ भी कहीं अन्याय होगा उसी के लिए मैं राजनीति में आया हूँ।
हम्म।
मैं कोई जन्मजात पॉलिटिशियन नहीं हूँ, मैं तो इंजीनियर हूँ, तो ये सब मेरे स्वभाव में नहीं है।
हम्म।
मैं बहुत संघर्ष किया है, बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं, तमाम जेल काटी है, तो मैं जो सही बात है उसको कहता हूँ।
हम्म।
उसको कई बार लगता है कि सरकार के खिलाफ कह रहा हूँ, किसी अधिकारी की बेईमानी के खिलाफ, उसकी तानाशाही के खिलाफ बोलना मैं समझता हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी के तो फेवर की ही बात है।
हम्म। हम्म।
बाद में मेरी बात पे मोहर लगती है कि मैं ठीक हूँ।
अच्छा nand kishore जी, जब आप कोई बयान देते हैं तो आपकी पार्टी के लोग ऐसा क्यों कहते हैं कि जब nand kishore पार्टी में है तो दोस्त दुश्मन की ज़रूरत ही नहीं है? और कोई लोग ऐसा भी बोलते हैं कि भाई आपको दिल्ली से बयान लिखकर आता है या विपक्ष ने भारतीय जनता पार्टी की सुपारी दे रखी है।
कौन ऐसा बोलता है? नहीं, अगर इस तरह का विपक्ष का तो हमने कभी आज तक फ़ायदा किया नहीं है।
हाँ।
हमारे बोल से तो भारतीय जनता पार्टी, हिंदुत्व राष्ट्र मजबूत होता है।
हम्म।
और कोई ऐसा व्यक्ति अगर ये बोलता है कि हम विपक्ष ने सुपारी दे दी या दिल्ली से कोई बयान लिख के आ गया, तो मैं देवाधिदेव महादेव का भक्त हूँ, मैं असत्य नहीं बोलता हूँ।
हम्म। हम्म।
मुझे झूठ से सख्त नफरत है।
हम्म। हम्म।
और जो लोग इस तरह की बात करते हैं कि भाई मैं पार्टी के खिलाफ बोल रहा हूँ या इस तरह की बात कोई भाजपा का कोई नेता कहता है, तो कोई कायर इस तरह की बात कह सकता है।
हम्म।
कोई भी स्वस्थ मानसिकता का व्यक्ति मेरे लिए इस तरह की बात नहीं कह सकता।
हम्म। हम्म।
मेरा एक एक बात जनता के हित की होती है, व्यक्ति के हित की होती है। निजी एजेंडा मेरा आज तक एक नहीं है।
हम्म।
तो अगर मैं लोगों के, जो मेरे लोग हैं जिन्होंने मुझे चुना है, विपरीत परिस्थितियों में लोनी जैसी विधानसभा को जीतना आसान नहीं है, जहां दो लाख अट्ठाईस हज़ार वोट मुस्लिम है, इसके अलावा जो अदर वोट विचारधारा की है वो है खिलाफ, तो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा वोट मेरे खिलाफ है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद सबका दिल जीतना, दो बार मैं जीता हूँ, तो ना मैं bjp का विरोध करके जीत सकता था और ना मैं लोगों का, अगर मैं काम नहीं करूँगा, उनके साथ दिन रात नहीं खड़ा रहूँगा। अगर पुलिस अन्याय करेगी लोगों के साथ, उनके ज़मीनें कब्जा कराएगी, उनको फर्जी जेल भेज देगी, या लोगों के साथ अन्याय होगा, बलात्कार दुराचार होगा, गोकशी होगी, प्रदूषण के तमाम मामले सामने आएंगे, तो मेरी ड्यूटी है ये, और एक जनप्रतिनिधि के नाते मुझे बोलना ही चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो नहीं बोलते हुए अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन नहीं कर रहे।
आपकी nand kishore जी एक खास आदत है कि कोई अधिकारी अगर गलत काम कर रहा है, पहले तो आप उसको लेटर लिखिए या उसके जो ऊपर के अधिकारी उनको लिखिए, अपने मुख्यमंत्री को बताइए, लेकिन आपकी आदत यह है कि आप फैसला ऑन the spot करते हैं।
ऐसा नहीं है, वो आपको लगता है। मैं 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 प्रत्येक नहीं नहीं, मैं प्रत्येक चैनल से गुजरता हूँ।
नहीं, मुझे नहीं लगता। आप जो बयान देते हैं।
मैं अचानक नहीं, मैं तीन मौके सबको देता हूँ।
हाँ।
वो मैं कभी किसी को नहीं छेड़ता, आज तक किसी को मैंने नहीं छेड़ा। जिसने मुझे छेड़ा मैं तीन मौके सबको दिए हैं, लेकिन तीसरे मौके के बाद मैं छोड़ता नहीं हूँ। ये मेरी कमी है, इसलिए लोगों को लगता है कि ये अड़ता है। तीन मौके के बाद मेरे यहाँ, मैं भगवान श्री कृष्ण नहीं हूँ, मैं साधारण व्यक्ति हूँ कि मैं सौ मौके दूंगा किसी को। तो तीन मौके कोई अधिकारी अगर गड़बड़ करता है, या जो हमारा एंटी है, जो अपने आप को बहुत ये समझता मैं बाहुबली हूँ, जो जनता का शोषण करना चाहता है, तो तीन बार समझाने के लिए पर्याप्त होता है। मैं पत्र भी लिखता हूँ, फ़ोन पे भी वार्ता करता हूँ, मैं शासन के अधिकारियों को भी बताता हूँ, लेकिन जब जंग लग जाए सिस्टम में तो उसको हिलाने के लिए उसमें जो है ना थोड़ा सा ऑयलिंग करनी पड़ती है।
हम्म।
जिनके दिमाग में दही जमी रहती है तो उसको थोड़ा ठीक करना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। आपका एक बयान बड़ा चर्चित हुआ था कि लोनी में ना अली ना बाहुबली, लोनी में सिर्फ बजरंग बली। अब मैं ये पूछना चाहता हूँ कि योगी जी की सरकार में जहाँ कानून व्यवस्था पर बहुत शानदार काम हो रहा है, क्या अभी भी वहाँ पर बाहुबली बचे हुए हैं? और जहाँ तक अली की बात है, तो क्या इस देश में मुसलमानों का रहना बिल्कुल अपराध है क्या?
नहीं।
आपकी लोनी विधानसभा में मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं है?
नहीं, मैंने बताया ना मेरे यहाँ जगह क्यों नहीं है। मेरे यहाँ लाख छः लाख आबादी है, दो लाख अट्ठाईस हज़ार वोट है।
हाँ।
मैं किसी का विरोधी नहीं हूँ। मेरे यहाँ हर गरीब को मैं राजनीति को पूजा समझ करके छः बजे बैठ जाता हूँ। कोई साढ़े पाँच बजे आता, चौबीस घंटे मेरे दरवाजे खुले हैं।
हम्म। हम्म।
एक एक व्यक्ति को भगवान मान करके उसकी मैं सेवा करता हूँ। लेकिन जो लोगों की ज़मीन कब्जा करेगा, लोनी पे जिला गाजियाबाद मूवी बनी, भूमाफियाओं पे, आपस में अपराध पे, गैंगवार पे, आज भी अगर पुलिस के अधिकारी ईमानदारी से ड्यूटी करें तो इतने हथियार बरामद होंगे कि वो सेना के बहुत बड़ा काम आ सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लोनी के अंदर एक से एक बड़े अपराधी रहे हैं, आज भी हैं, उनके गिरोह चलते हैं। कल ही दिल्ली में पकड़े गए हैं कुछ अपराधी। तो लोनी की जो सिचुएशन है वो बहुत एकदम डिफरेंट थी और उसमें मैं दिन रात, रात को मैं खुद दो दो दिन तो मैं खुद घूमता हूँ कि पुलिस वाले दारू तो नहीं पिए हैं, पुलिसिंग सही से कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, कोई चोरी तो नहीं कर रहा है, कोई पॉल्यूशन तो नहीं फैला रहा है। तो दो बार चला, मुझ पर हमला भी हुआ है रात में दो दो बजे।
हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं है। जो जहाँ तक बात मुस्लिम की है, तो जो मुस्लिम है, मैं ये मानता हूँ हिंदुस्तान में मुसलमान ही नहीं है, मुसलमान एक प्रतिशत से ज़्यादा नहीं है, मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ।
हम्म।
तो जो लोग एक प्रतिशत में भी माफिया हैं और जो रोहिंग्या बांग्लादेशी आके बसा है, लोनी में बड़ी संख्या में रोहिंग्या और बांग्लादेशी बसाने का काम दिल्ली की कांग्रेस और केजरीवाल सरकार ने किया और पूर्व की जो सरकारें थी हमारे यहाँ उन्होंने किया।
हम्म।
तो वो लोग गाय काटने वाले लोग या मांस की दुकानें चलाने वाले लोग, होटल चलाने वाले लोग या दुराचारी भूमाफिया, उनके खिलाफ ही मुझे लोगों ने बनाया कि लोनी में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन हो। और आज मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में अगर अयोध्या जी के बाद रामराज है तो लोनी में है। सबसे ज़्यादा अगर शांति है तो लोनी में है। जिस लोनी में प्रतिदिन छः से सात मर्डर होते थे, व्यापारी और आम लोग सनातन जो को मानने वाले हिंदू वहाँ से पलायन कर रहे थे माफियाओं के और मुसलमानों के भय से, आज वहाँ लगभग तीस परसेंट लोग बढ़े हैं पहले से ज़्यादा।
हम्म। तो यानी कि योगी सरकार अच्छा काम कर रही है लोनी में आपके?
बिल्कुल कर रही है भाई, सरकार अच्छा काम कर रही है, सरकार का सपोर्ट है, लेकिन उसी में जो अधिकारी आड़े आते हैं कहीं ना कहीं उनसे हम लोग समझाने की कोशिश करते हैं।
हाँ। आपने ये बड़ी बात कही कि लोनी में अगर पुलिस छापेमारी करे तो हथियारों का इतना बड़ा जखीरा बरामद हो सकता है कि युद्ध के काम आ सकता है। कहाँ पर रखा है वो जखीरा? आप मुख्य मुख्यमंत्री जी को क्यों नहीं बताते आप?
नहीं, तमाम जगह तमाम जगह मैं मैं कई बार बता चुका हूँ अधिकारियों को, मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को भी पत्र लिखा कि यहाँ अभियान चलाने की ज़रूरत है। आज भी लोनी में हमने बहुत कोशिश की, काफ़ी लोग हमारे बनने के बाद यहाँ से भागे और दिल्ली गए। आज भी हज़ारों रोहिंग्या और बांग्लादेशी जो दिल्ली के लिए भी खतरा है, जो हमारी राजधानी यहाँ से 20 किलोमीटर भी नहीं है, उसके लिए खतरा है, आज भी बसे हुए हैं।
हम्म।
हम चाहे पकड़वा देंगे, अधिकारी हमेशा मना करते हैं, इंटेलिजेंस मना करती है। जब मैंने कहा मैंने पकड़वाई भी हैं, पिछले दिनों ही पकड़े गए, लेकिन सब लोग देश के लिए काम ना करके बेईमानी की वो पराकाष्ठा हो गई है कि माननीय योगी जी जैसे ईमानदार मुख्यमंत्री के बाद भी उन्हें कितना संघर्ष करना पड़ता है।
हम्म।
कई बार हमने देखा है कई विभाग के तो प्रमुख सचिव ही इस तरह की फीडबैक देते हैं, तो भ्रष्टाचार ऊपर से चलता है। तो निचले वाला जो सिस्टम है उसको काफ़ी कंट्रोल किया गया। समाजवादी पार्टी की सरकारों में हालात ये थे भ्रष्टाचार के कि खुलेआम चौकी और थाने लूटते थे।
Nand Kishore जी, अगर मैं छात्र जीवन की बात करूँ तो आपने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की, टॉपर रहे, आपने नौकरी भी फिर की। उसके बाद मैंने आपके बारे में काफ़ी पढ़ा है कि जो राजेश पायलट कांग्रेस के नेता थे, अब इस दुनिया में वो नहीं है, उनके साथ आप रहे। उसके बाद अखिलेश यादव के भी आप करीबी रहे, और जब दोनों जगह आपकी बात नहीं बनी तो आपने अजगर सेना बना ली और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी में आप आए। तो आपकी ये पूरी स्टोरी समझना चाहूँगा राजनीति में एंट्री की।
देखिए, मैं कांग्रेस में कभी नहीं रहा। राजेश पायलट साहब को जब मैं इंजीनियरिंग कर रहा था तो उनके विचारों से मैं प्रभावित था, तो उनके भाषण सुनता था मैं।
हाँ, उनकी रैली सुनने जाते थे आप।
उनकी भाषण सुनते थे तो आपको यूथ को भी इंस्पायर करना किसान के लिए, मतलब वो अद्भुत लीडर थे। और उसके बाद हम लोग अखिलेश यादव जी, क्या माननीय मुलायम सिंह यादव जी, एक रिश्तेदार के थ्रू दिल्ली में भेंट हुई, तो उन्होंने कहा स्टूडेंट को जोड़िए।
हम्म।
तो हमने कहा हम तो अब जॉब कर रहे हैं, जो को नई स्टूडेंट को जोड़िए, हमारी एज कम थी।
हम्म।
तो अखिलेश यादव जी भी वहीं मिले। तो माननीय अखिलेश यादव जी के साथ यूथ के जो हमारा विचार था, शायद उन्हें कहीं ना कहीं हमारा ठीक लगा होगा, तो वो हमारा बहुत सम्मान करते थे।
हम्म।
तो कोई हमें कोई राजनीतिक बात नहीं थी। उसके बाद ये बात सही है कि हमारा संबंध दोनों से अच्छा रहा। पायलट साहब तो बहुत बड़े नेता थे उस टाइम, और हम बहुत छोटे उम्र में भी काफ़ी हम स्टूडेंट थे। और अखिलेश जी से भी, अखिलेश जी की एक अच्छी बात लगी हमें कि वो यूथ को कहीं ना कहीं पसंद करते हैं, ख़ास तौर से स्टूडेंट पॉलिटिक्स में जो लोग हैं, और वो स्वभाव माननीय मुलायम सिंह जी का भी रहा।
हम्म।
लेकिन हम क्योंकि गोरक्षा के लिए शुरू से काम कर रहे थे और मैं बाल स्वयं सेवक हूँ, तो जो मेरे अंदर जो डीएनए था वो हिंदुत्व का था, तो उस कारण से कहीं ना कहीं उनको लगता था कि मैं उसी टाइम, आपको ध्यान हो जब मैं छात्र संघ का अध्यक्ष हुआ और लंबे समय तक आंदोलन चला, नौ महीने तक, और सत्ताईस साल से चुनाव बंद थे और समाजवादी पार्टी सरकार के खिलाफ ही वो सारा आंदोलन हमने किया था।
हम्म।
और माननीय मुलायम सिंह यादव जी घंटाघर थाने पे स्टूडेंट्स का टकराव भी हुआ बहुत बड़ा, उसमें हम लोग जेल भी गए और चुनाव बहाल हुआ।
हम्म।
उसके बाद चुनाव लड़े तो हम चुनाव भी निर्दलीय लड़े, किसी पार्टी से चुनाव नहीं लड़े हम, मैं निर्दलीय चुनाव जीता हूँ। और अजगर सेना हमने बनाई गोरक्षा के लिए, अंग्रेजों की कब्रें हमने उखाड़ दी थी, तो अखिले अखिलेश जी इस बात को लेकर के बहुत उनको, मुझे लगता है ऐसा प्रोफेसर साहब ने कहा होगा, उन्हें किसी ने बताया कि मुसलमानों की कब्र पाड़ दी।
हम्म। हम्म।
तो जब बातचीत हुई तो हमने कहा वो अंग्रेज़ों के वो कब्रें हैं जो अंग्रेज़ों ने हमारे शहीदों को हिंडन नदी पे मारा था, इसलिए हमने जो गुलामी के निशान उनको मिटाने के लिए हमने उखाड़ा है। तीन महीने उसमें जेल में हम रहे। लेकिन क्योंकि मैं एक्सीडेंटली पॉलिटिक्स में हूँ, मैं राजनीति में जितना एक आम स्टूडेंट जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, जो टॉपर्स होते हैं, जो मतलब स्टूडेंट ऐसे हैं, उनका एक सोच होती है कि पॉलिटिकल लोग जो अच्छे नहीं होते, ऐसी मेरी सोच थी।
हम्म। हम्म।
तो मैं जो इंजीनियरिंग करने के बाद जब मेरी जॉब लग गई, तो जॉब के दौरान मैं एक गांव में गया तो वहाँ मैंने देखा कि वहाँ ऊँट कट रहे हैं, स्लाटर हाउस चल रहे हैं, और मैंने अपनी आंखों से देखा। फिर मैंने कहा कि भाई इस तरह से हो रहा है यहाँ, तो बोले कि यहाँ तो गाय भी खुलेआम कटती हैं। तो मैं जिस गांव में गया उन लोगों से मैंने कहा, मैंने कहा गुजरों का जहाँ एक घर होता था वहाँ मुगल और अंग्रेज निकलता नहीं था, और आपके इतने गांव में उसके बाद भी अगर यहाँ ऊँट कट रहे हैं, गाय काटी जा रही हैं, तो, तो लानत है।
हम्म। हम्म।
तो अगर मैं एक हड्डी मिल चलती थी लोनी में बहुत बड़ी, पूरी लोनी सड़ती थी उससे, और हालात ये थे कि रियल में ही लोग प्लान कर रहे थे और आतंक था माफियाओं का, गुंडों का। ये आपने लोनी के बारे में आपसे ज़्यादा कौन जानता है।
हम्म।
तो उस टाइम मुझे मन में एक अंदर ही अंदर आंदोलन हुआ, तो मुझे लगा कुछ करना चाहिए। तो मैंने उन लोगों से कहा कि क्या मेरा साथ देंगे?
हम्म।
उन्होंने कहा जी देंगे। और मैंने अपनी सैलरी से दो बसें की, और दो बस में पांच आदमी गए डीएम के यहाँ।
हम्म।
मेरे कुछ लोग चा, चार छः लोग थे। तो पहला ज्ञापन हमने 98 में दिया। तो वहाँ जब लोग, हाँ, तो मैं इसलिए दिया एज ए मतलब मन में जो है एक भाव था कि भाई ये बंद होना चाहिए हड्डी मिल गाय कटने का, क्योंकि मैं जब देवाधिदेव महादेव का भक्त हूँ, मैं मंडे का फास्ट रखता हूँ छः साल की उम्र से।
एज ए इंजीनियर।
और मुझे आप सरप्राइज करेंगे, इंजीनियरिंग के एग्जाम भी सपने में दिख जाते थे।
हम्म।
और मैंने अपने जो साथ के मेरे मित्र हैं उनसे भी आप बात कर सकते हैं, आज वो कहीं ना कहीं कंपनियों के मालिक हैं या मैनेजर्स हैं।
हम्म।
तो इंजीनियरिंग के एग्जाम दिख जाते थे, मैं बोलता था ये क्वेश्चंस आएंगे तो वही आते थे। तो ये ईश्वरीय जो हमारी साधना थी, मुझे लगता महादेव की कृपा थी। तो ये करते करते मन में हुआ कि भाई ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं है। मैंने नौकरी
अब भोलेनाथ आपको एग्जाम लीक कर देते थे सपनों में।
नहीं, लीक नहीं करते थे, मतलब हमें पता चल जाता था, वही आते थे। लीक करना क्या, वो तो अब <laughs> अब अब जो भी है वो वो कोई ना कोई कोई ना कोई ऐसी ईश्वरीय ताकत रही होगी।
तो लीक ही हुआ ये तो। <laughs> ये ईश्वरीय शक्ति आपके अंदर ऐसी थी। हाँ।
और फिर उसके बाद हमें लगा कि भाई कुछ करना चाहिए।
अच्छा ये बताइए, जो क्वेश्चंस आपको सपने में आते थे उनका आंसर पहले से ही पता होता था आपको, या फिर उसकी एक्स्ट्रा पढ़ाई करते थे आप?
नहीं, हम एक्स्ट्रा तैयारी कर लेते थे, उसको थोड़ा सा और देख लेते थे ना भाई, अगर ये एहसास हो जाए कि रात जो दिखाई दिया था वही आया है, तो नेक्स्ट डे अगर दिखाई देगा तो आदमी कोई भी है वो सीरियस हो जाएगा ना, फिर वो उसको तो जरूर तैयार कर लेगा, बाकी जो उसको आता है एक अलग मैटर है।
अच्छा। हाँ। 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 हम्म।
तो उसमें फिर हमें लगा कि भाई लोग क्यों नहीं जुड़ रहे, कोशिश की, अजगर सेना बनाई।
हम्म। अच्छा, आपको लगता है कि जो महादेव की भक्ति करते होंगे दिल से, तो महादेव सबके लिए काम करते होंगे?
नहीं, अब वो तो अलग अलग विषय है, लेकिन महादेव तो दयालु हैं, वो कब क्या कर दें, किसको एकदम नीचे से उठा करके कहाँ भेज दें।
हम्म।
अब देखिए, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी देवाधिदेव महादेव के अनन्य भक्त हैं।
हाँ। हाँ।
एक चाय बेचने से सफ़र शुरू करना, इतनी तंगहाली से शुरू करना, ये पूरे देश के नौजवानों के लिए और एक एक व्यक्ति के लिए उनको कहीं ना कहीं प्रेरणा देने का एस्पायरिंग एक ऐसा काम है जिसके कारण यूथ आज माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत मानता है।
हम्म।
मैंने देखा है यूथ के बीच में जब मैं जाता हूँ, खासतौर से जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, या जो आम स्टूडेंट्स भी कहीं चर्चा करते हैं, तो वो माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति उनकी अगाध श्रद्धा है, क्योंकि उनका जो विजन है, जिस तरह से वो टेक्नोलॉजी को पकड़ा है उन्होंने, सेल्फी को जिस तरह से लिया है, और तो मन की बात जो तमाम मुद्दे उठाते हैं, तो उनके कारण जो है, तो ये महादेव की कृपा के बिना संभव नहीं है कि एक चाय बेचने वाले व्यक्ति को दुनिया का सबसे लोकप्रिय और लगातार तीसरी बार भारत जैसे लोकतंत्र का प्रधानमंत्री बनाना, तो ये महादेव की कृपा से तो कुछ भी संभव है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए फिर हमने शुरुआत की, हमने जॉब छोड़ दी और अजगर सेना बनाई। अखिलेश जी से हमारी मित्रता थी, तो उन्हें भी लगा कि हम कहीं कबर पाड़ दे रहे हैं, कहीं गाय काटने वालों को मार रहे हैं, तो वो भी
अच्छा nand kishore जी, मेरा आपसे सवाल है कि एक इंजीनियर जो कि टॉपर था और शायद आपने कुछ नौकरी भी कहीं की थी, कहाँ नौकरी की थी आपने?
जी जी एक है बड़ी कंपनी है, हाँ हाँ, कूलिंग टावर बनाती थी, इस, एशिया की एशिया की बड़ी कंपनी थी।
एक बड़ी कंपनी में आपने नौकरी भी की थी, ठीक ठाक आपको पैसे, हाँ ठीक ठाक आपको पैसे भी मिल रहे होंगे।
हाँ जी।
उसके बाद सोशल सर्विस का जो आपके अंदर जज्बा कूटा, तो उसके पीछे यही वजह थी कि जो सनातन का अपमान हो रहा था, गाय को काटा जा रहा था, गौ रक्षा के नाम पे आपने अपना इंजीनियरिंग की जो नौकरी थी वो छोड़ दिया आपने।
देखिए, उस टाइम तो मुझे कोई ये थे था ही नहीं कि मैं कभी एमएलए बन सकता हूँ, ना मेरा कोई सपने में था।
हम्म। हम्म।
भाई मैंने जब सुना कि गाय कट गई और मैं लड़ा, सारा सब लोग जानते हैं, आप लोग सब जानते हैं, आप तो बहुत पुराने समय से हमारे साथ रहे हैं।
हम्म।
आपने बहुत हमें पहले भी जब आप पत्रकारिता करते थे तो हमें खूब लिखा भी है और दिखाया भी है। तो जो वो एक मन में टीस हुई कि मैं भगवान का भक्त हूँ तो क्या मैं मन से हूँ?
हम्म।
अगर मैं मन से हूँ तो गाय अगर कटनी बंद नहीं हुई तो मेरे लिए लानत है। एक बच्ची थी बारह साल की, मुस्लिमों ने उसको उठा लिया, समाजवादी पार्टी का एक नेता था, उसके साथ बलात्कार कर दिया, सारे के सारे मुस्लिम एक हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हिंदू इतना डरता था वहाँ लोनी में, कोई खड़ा नहीं हुआ। तो मेरे साथ कुछ मेरे वाल्मीकि समाज के लोग, गुजर, कुछ और जो अन्य लोग थे जो जुड़े रहते थे, उन लोगों ने उसका विरोध किया, हम लोग वहाँ गए, लड़े और वो जेल भिजवाया।
हम्म।
तो उस बच्ची ने रोते हुए कहा था कि मुझे या तो इंसाफ दिलाओ भैया या मुझे मार दो।
हम्म। हम्म।
तो वो मुझे बहुत उससे भी एक मन में ये लगा कि भाई बहुत लड़ने की ज़रूरत है। तो कभी सोचा भी नहीं था कि मैं विधायक हो सकता हूँ और मैं राजनीति में आना भी नहीं चाहता था।
हम्म।
मैं सही मायने में शिवाजी महाराज और बाल ठाकरे से बहुत प्रभावित था।
हम्म।
बाल ठाकरे जी का जो संगठन जो उन्होंने बनाया, मैं उसको स्टडी करता था।
शिवसेना जो बनाया था उन्होंने।
हाँ नहीं, स्वयं बाल ठाकरे जी का जो करेक्टर था और जो शिवाजी महाराज का, उनकी माता जीजाबाई का जो एक करेक्टर था, तो जब मैं ये संघर्ष करने लगा तो कहीं ना कहीं घर वालों को लगा कि भाई ये बोलते हैं ना गांव में कि ज़्यादा पढ़ने की वजह से इसको कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो गया है, तो उनको भी लगा, उन्होंने रिश्तेदारों से भी कहा और हमें बहुत मतलब समझाने की कोशिश की और मतलब बहुत नाराज़गी भी घर में हुई।
सब। हम्म।
लेकिन मैं जुनूनी व्यक्ति था, मैं लड़ता रहा और वो अजगर सेना को जब मुझे लगा कि ये मजबूत नहीं हो रही, मैंने फिर दोबारा एडमिशन लिया।
हम्म।
दोबारा एडमिशन लेकर के पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का संयोजक बना मैं स्टूडेंट के चुनाव कराने के लिए छात्र संघर्ष समिति बनाई। उसके बाद पूरा पश्चिम का स्टूडेंट जुड़ा और वो चुनाव बहाल हुआ। उसमें नौ महीने सड़क पर सोया हूँ मैं और नौ दिन तक ईमानदारी से पानी की बूंद नहीं पी। उसी दौरान जो हमारी फेवर में जो गर्ल्स जो मूवमेंट कर रही थी आंदोलन, उनको अरेस्ट कर लिया।
हम्म।
आपको तो घटना मालूम ही है सब।
हाँ, मुझे मालूम है कि उस समय आपका वज़न करीब बयासी किलो था और अनशन करते करते पचपन किलो तक रह गया और आपके घर वालों ने शायद आपको ये भी कहा था तो डिस्टर्ब हो गया है तो फिर आपने लोनी जो चौकी थी उसमें भी तोड़फोड़ घंटा तोड़फोड़ चौक तोड़फोड़ भी की थी आपने उसमें, राजनाथ सिंह का विरोध किया था आपने उसमें।
तो लोनी नहीं, घंटाघर, घंटाघर थाने पर अरेस्ट हुआ था। हाँ, नहीं नहीं नहीं, राजनाथ जी तो बाद में आए।
हाँ।
मतलब जब छात्र संघ का 2004 में वो गर्ल्स के कपड़े फाड़ दिए तब हमने विरोध किया था।
हाँ।
और मेरा ये बात सही है कि 55 किलो के लगभग वजन रह गया था और कीटोन भी बॉडी में बने थे और डॉक्टर ने कहा था कि अब खतरा है।
हम्म। हम्म।
उसके बावजूद भी हमने, पुलिस एक तरफ थी, हम एक तरफ थे और हम ही जीते उसमें भी, और हमने सारी गर्ल्स को वहाँ से छुड़ाया और <clears throat> हमें अरेस्ट कर लिया पुलिस ने बाद में, पूरे शहर की फोर्स ने।
हम्म। हम्म।
और हम जेल गए, उसके बाद जेल से छूटे तो किसी ने टिकट नहीं दिया हमको, तो स्टूडेंट्स ने बवाल कर दिया।
हम्म।
हमारे पास पैसे भी नहीं थे लड़ने के लिए, सही बात यह है।
हम्म।
हमारे सामने इतने बड़े बड़े लोग लड़ रहे थे जिनके बेटे थे जो राजनीति में स्थापित थे, उनके लड़के लड़, क्योंकि सत्ताईस साल बाद चुनाव हुआ।
हम्म।
तो मेरी जेब में नौ सौ रुपये थे। अब एक हज़ार रुपये में एक हज़ार पोस्टर छपते थे उस टाइम, अब नौ सौ रुपये में पोस्टर भी नहीं छप सकते थे और घर से मदद नहीं थी।
हम्म।
घर वालों ने कहा घर में एंट्री बैन कर दो इसकी। तो खैर जो दोस्त थे उनसे मिल करके चुनाव लड़ा, जितना वोट सबको मिला उतना वोट अकेले को मिला, सबकी जमानत जब्त हुई। तो ये भी ईश्वर की कृपा थी और लोगों के लिए, स्टूडेंट के लिए जो मैं लगातार संघर्ष किया, जो उनकी प्रॉब्लम्स थी, जो खेतों में कॉपी मिली, मतलब उसमें वापस ही एडमिशन लेने का उद्देश्य था कि जो मेरी अजगर सेना है उसमें यूथ को जोड़ा जाए, क्योंकि जो एक टेरर था लोनी में उसमें लोग जुड़ नहीं रहे थे। तो गोरक्षा का एक बड़ा काम देश में किया जाए और ऐसा संगठन बनाया जाए कि जिस तरह से दिल्ली में जो उस टाइम हालात थे चारों तरफ, कांग्रेस की सरकारें थी, हम रोज गाड़ियां पकड़ते थे मेवात में, दिल्ली, लोनी, बागपत, साहिबाबाद, तमाम जगह पे, गोकसी का, नोएडा में अलग अलग हमारी टीम्स थी। तो उसके लिए हमें लगा कि इसको मजबूत करना है, तो यूथ की हमने उसमें भर्ती की और यूथ जुड़ा भी, उसमें हम सक्सेस भी रहे।
हम्म।
उसके बाद माने राजनाथ सिंह जी गुर्जर आंदोलन चला, वो लगातार हमने लड़े, दोनों बार हम जेल गए, दो साल आंदोलन हुआ। तो उसमें माननीय राजनाथ सिंह जी गाजियाबाद लड़ने आए, तो गुर्जर समाज का एक निर्णय था, मैं गुर्जर समाज के जो संगठन है उनमें भी कहीं ना कहीं मैं संरक्षक हूँ या उनमें कहीं पदाधिकारी हूँ। तो उन्होंने कहा कि मैंने राजनाथ सिंह जी से इस बात को कहा जाए कि भाई गुर्जर भाजपा को ही वोट करता है वन साइडेड पहले से ही, तो ये हमारे साथ जो राजस्थान में हुआ ठीक नहीं हुआ, उस पर हमने विरोध किया। लेकिन जब मैं उनका विरोध किया तो हमारे शंकराचार्य जी अब हमारे बीच में नहीं है, शरीर पूरा हो गया, माधवाश्रम जी महाराज, वो गोरक्षा का आंदोलन चलाते थे, उनके ही थ्रू मैं गोरक्षा का काम करता था जुड़ के उनकी टीम में।
हम्म।
तो वो मुझसे नाराज हुए, बोले माने राजनाथ सिंह जैसे देवता का विरोध करोगे और जो कांग्रेस जिसने गो भक्तों को मरवा दिया सात नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, और ये गाय काटने वाले, बीफ पार्टी करने वाले, तुम उनके साथ खड़े हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा महाराज जी क्या गलती होगी? बोले मैंने राजनाथ सिंह जी को बोले कि वही गोरक्षा का बिल लाए थे, गोहत्या बंदी कानून जब बसपा के साथ गवर्नमेंट थी तो वही लेके आए थे और तुम उनका विरोध कर रहे हो।
हम्म।
तो मैंने कहा महाराज जी आदेश, बोले चुपचाप बात करिए और बैठ करके उनकी मदद करो। फिर हमारी मुलाकात हुई और आज मैंने राजनाथ सिंह जी के आशीर्वाद से, देखिए उनके जैसा लीडर, तो ये युगों में पैदा होते हैं इस तरह के लीडर्स, बहुत मतलब लंबे समय बाद। और हम तो ये चाहते हैं कि वो जवान रहें और 200 साल तक इस देश को जरूरत है। उन्होंने किसानों के लिए बहुत काम किया है। कई घटनाएं तो ऐसी हैं कि जब मैं पश्चिम में जाता हूं तो किसान उनके लिए रोता है, जुगाड़ चलाने का मामला हो।
आप राजनाथ सिंह को प्रधानमंत्री बनते हुए देखना चाहते थे, आपको लगता है कि राजनाथ सिंह के साथ भारतीय जनता पार्टी में अन्याय हुआ?
नहीं नहीं, ये सब नहीं। देखिए ये तो शीर्ष लीडरशिप का मामला है। माननीय राजनाथ सिंह जी चाहते तो बन जाते, लेकिन उन्होंने लगा कि माननीय मोदी जी देश के लिए बड़ा काम कर सकते हैं और हमारे यहाँ देखिए माननीय राजनाथ सिंह जी बड़े दिल के लिए जाने जाते हैं।
हाँ। हम्म।
माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के शिष्य हैं वो, जैसा उनका हृदय था ये पूरा देश जानता, राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, उन्हीं को डिसीजन लेना था। माननीय आडवाणी जी के सामने डिसीजन लेने की किसी की हैसियत नहीं थी।
हम्म।
वो अगर कहीं ताकत है निर्णय लेने की, अगर माननीय पंकज सिंह जी को टिकट ना देने का फैसला मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ नहीं करूँगा, कोई भी इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता, सब अपने पुत्रों को चाहते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं मेरी कलम से नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
तो उनका तो देखिए अब माननीय राजनाथ जी पे चर्चा करेंगे तो ये तो कई दिन का मामला है, लेकिन उनके जैसा जिस तरह से किसान एक बार घेराव करने के लिए लखनऊ में आए, माननीय राजनाथ सिंह जी CM थे, तो बाबा टिकैत थे और उनके नाम से धरती हिलती थी।
हाँ।
एक दूसरे टिकैत तो जैसे आपको पता ही है, लेकिन उन्होंने गेट खोल दिए अपने, बोले आपने तो बैठाया हमें, आप आइए।
हम्म।
बाबा टिकैत एकदम गदगद हो गए, खाना खिलाया उन्हें, बोले जी आप जैसा मुख्यमंत्री नहीं देखा, डरे नहीं वो, फोर्स को बोल दिया कि नहीं हमारे लोग हैं, मैं किसान हूं खुद, तो इसलिए किसान नेता हुए।
हम्म।
तो उनकी बात अद्भुत है। माननीय मोदी जी तो देखिए एक ऐसा व्यक्तित्व है, वो तो देव है, उन वो तो ये समझिए कि भगवान महादेव का अंश मानिए जो पूरे दुनिया के अंदर लोकप्रियता ही नहीं, दुनिया के अंदर भारत की जो सुगंध फैली है और जो हिंदुस्तान हर तरह से बिजली, सड़क, पानी, शिक्षा, चिकित्सा, इतना डीपली कौन सोच सकता है कि शौचालय में हमारी बहन बेटियों को बीच में कोई मोटरसाइकिल या गाड़ी आती है, बीच में खड़ा होना पड़ता है, सोच में तकलीफ होती है, वो तो शौचालय से लेकर बीमार व्यक्ति होता है, कई बार सौ रुपये नहीं होते, मतलब बहुत सी चीज़ें हैं।
हम्म।
तो उन्होंने जो किया है वो तो अद्भुत है। तो माने राजनाथ सिंह जी और माने मोदी जी को तो ऐसे समझिए आप, और माने अमित शाह जी को जैसे ब्रह्मा विष्णु महेश है, कहने को तीन है लेकिन वो एक ही है।
हम्म। हम्म। और योगी जी का नंबर कहाँ पर है इसमें?
देखिए माननीय योगी जी हमारे नेता हैं, वो स्टेट की पॉलिटिक्स की बात कर, आप कर रहे हैं, उसमें तो आप ऐसे तो हमारे और भी मुख्यमंत्री हैं।
हाँ। हाँ।
माननीय योगी जी का अपना एक अलग व्यक्तित्व है हिंदुत्व के लिए, और योगी जी का तो जलवा ही है, इसमें क्या है।
हम्म। हम्म। अगर मैं ये कहूँ कि आपकी पसंद का पहला नेता आ, कौन है, मोदी या योगी, दोनों में से किसको ज़्यादा पसंद करते हैं आप?
देखिए मेरे दोनों नेता हैं, अब ये सवाल में मत उड़ जाइए, लेकिन माननीय योगी जी भी मोदी जी को ही पसंद करते हैं, इसलिए ऐसे ही समझिए कि जैसे राम और हनुमान की कहे कि हनुमान बड़े कि राम बड़े, तो मोदी जी जो हैं वो राम हैं और हनुमान जी तो उन्हीं के भजन कर रहे हैं, इसलिए योगी जी को हनुमान मान लीजिए आप।
<laughs> हाँ। मतलब योगी जी हनुमान है मोदी जी के।
हाँ।
आपने भी कुछ देर पहले विधायक जी एक बात कही थी कि आपने कुछ अंग्रेज़ों की कब्रें उखाड़ दी थी।
जी।
हमारे हिंदुस्तान में ये कहा जाता है कि जब कोई भी व्यक्ति मर जाता है तो उसके सौ गुना भी माफ़ हो जाते हैं। अब वो तो बेचारे मर गए, उनकी आत्मा ऊपर चली गई उनके गॉड के पास, और यहाँ उनकी कब्रें बनी हुई थी, तो उनकी कब्रों को उखाड़ना गलत नहीं लगा आपको?
उसकी परिस्थितियों का आपको नहीं मालूम शायद।
हाँ।
अखबारों में छपा था, सारे टीवी चैनल पर आया था कि पूर्वजों के जख्म कुरेदे।
हाँ।
इकतीस फौजी जो वहाँ के थे अधिकारी, उनका एक दल आया था इंग्लैंड से और उन्होंने लाल किले पे भी सांकेतिक रूप से तिरंगा फहराया था और मेरठ में जहाँ जहाँ भी हमारे शहीदों के स्मारक थे वहाँ उन्होंने टॉयलेट तक की थी और ये कहा था कि हम कितने बहादुर थे कि हिंदुस्तानियों को गुलाम बना के रखा और अखबारों ने इसको प्रमुखता दी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके विरोध में हमने ये कहा था कि इनके यहाँ से निशान मिटने चाहिए, जिससे कि हमारी जो पीढ़ियाँ जो आएंगी वो ये गुलामी के निशान उनके जहन में ना रहें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि वो उस टाइम बहुत लोगों ने हमारे फेवर में, पूरा शहर नहीं है पूरा देश के लोग हमारे समर्थन में आए थे, तो वो उस टाइम जरूरी था। ये बात सही है कि भाई मरने के बाद माफ़ कर देना चाहिए, लेकिन कोई चैलेंज करता है दूसरे देश से आके, तो मेरे भाव थे, मैं स्टूडेंट लीडर था उस टाइम, छात्र संघ का अध्यक्ष था, तो छात्र संघ अध्यक्ष था, जब मैंने पढ़ा तो मेरा खून खौल गया, तो लोगों ने उसको सराहा जरूर, क्योंकि वो स्थिति ऐसी थी।
देखिए, जो भी लोग आपको जानते हैं, आपके बयानों के बाद आपको कहते हैं कि जी विवादित बोल विधायक जी देते हैं, लेकिन जो लोग इस इंटरव्यू को सुनेंगे तो वो जानेंगे कि जो nand kishorgurjar है वो आज से नहीं बल्कि छात्र राजनीति से ऐसा है। अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाना उसकी पहली पसंद है, जहां उसको लगता है कि अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए तो वो आवाज़ उठाता है। अब मैं बात करता हूँ, सीधे आपके लोनी विधानसभा पर आता हूँ मैं। अभी कुछ दिन पहले एक मामला हुआ था कि जहाँ पर एक जूस की दुकान थी, मानव मूत्र मिलाकर लोगों को जूस पिलाया जा रहा था। उस पर क्या कहेंगे कि किस तरह की वैमनस्यता ये समाज में फैल रही है?
देखिए, एक जिहाद के नाम पे बेटियों की हत्या कर देना, लव जिहाद, थूक जिहाद, मूत्र जिहाद, मतलब ये शर्म आनी चाहिए। ये पूरे मुसलमानों के लिए मैंने तब भी कहा था और एक बड़ी महापंचायत हिंदू संगठनों ने की थी, जिसमें एक जनसमूह बहुत बड़ी संख्या में उमड़ा था अपनी सवारियों से। लोगों के अंदर आज देश के अंदर एक बदलाव है, हिंदू आज खड़ा हो चुका है। इसलिए जो मुस्लिम इस तरह की हरकत करते थे कि किसी की बेटी को कुछ भी कर देना, थूक देना, बताइए मूत्र डाल करके जूस पिलाना, इससे नीच हरकत हो सकती है?
हम्म।
इससे नुकसान, हमने यही कहा कि मुसलमानों का नुकसान है। मुसलमानों के जितने धर्मगुरु हैं उनको इस पर मीटिंग करनी चाहिए और उसके लिए कहना चाहिए कि हम ऐसे लोगों के साथ नहीं हैं और गलती माननी चाहिए, तो तो समाज में मिले रहेंगे। आज समाज में लगभग अलग थलग पड़ गए हैं। तो लोनी में तो लोग, क्योंकि देखिए लोनी में नहीं चले गए, कहीं दुनिया में चलेगा।
हम्म।
लोनी के अंदर चाहे किसी भी तरह का अपराध है, किसी तरह का कोई गंदगी फैला रहा है, और ख़ास तौर से जो हिंदुत्व पर चोट करेगा, गाय काटने की कोशिश करेगा, मांस की दुकान चलाएगा, होटल चलाएगा, तो देखिए उसको तो हम इलाज करेंगे और वो हम करते आए हैं। उसमें कोई किसी तरह का मैं समझता नहीं कि कोई
मैंने देखा कि आप कन्वर्जन के खिलाफ भी बहुत बड़ी मुहिम चलाते हैं, जो हिंदुओं को मुसलमान बनाते हैं या हिंदुओं को ईसाई बनाते हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ भी आपने हल्ला बोल किया हुआ है। तो मेरे, मेरा मानना यह है कि क्या लोकल पुलिस इस पर ध्यान नहीं देती, विधायक के पास इंफॉर्मेशन पहले कैसे आ जाती है?
देखिए, पुलिस जो है अगर ध्यान दे तो ये रोहिंग्या और बांग्लादेशी भारत में नहीं आते।
हाँ।
मैं बड़ी बात कह रहा हूं कि भारत के अंदर कांग्रेस ने वो पाप किया है, अगर कोई भी हिंदुस्तानी मेरी बात को सुन रहा है, एक एक व्यक्ति कांग्रेस को वोट देने का मतलब है राष्ट्र के साथ गद्दारी करना।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस ने 10 करोड़ के लगभग जो विदेशी घुसपैठी है उसको बसा या हिंदुस्तान में बसाने का काम किया, इतना बड़ा पाप किया कि केवल वोट के लिए इस राष्ट्र की सुरक्षा को खतरे में डाला है। 10 करोड़ रोहिंग्या बांग्लादेशी भारत के अंदर रह रहा है। पश्चिम बंगाल की सरकार ने दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी के दो विधायक इसी काम को कर रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, जब मैंने ये मुहिम चलाई तो मेरे यहाँ लगभग पांच जो रोहिंग्या बांग्लादेशी पकड़े गए, उनके पास आधार कार्ड और वोटर कार्ड दिल्ली का था, रहते मेरे यहाँ थे।
हम्म।
उन्होंने बताया कि दिल्ली, जब दिल्ली के पार्कों पर कब्जा कर लिया है, पूरी दिल्ली में झुग्गियां डाल ली गई हैं और उनको ला करके बसाया जा रहा है, बाकायदा राशन कार्ड दे करके खिलाया जा रहा है, उनको फिर एनसीआर में आसपास बसाया जा रहा है। जब वोटिंग चुनाव आएगा तो वोट डालने जाएंगे। इस पर मैं लगातार आवाज उठाई, किसी ने नहीं सुना। इसलिए ये तमाम चीज़ें इस तरह की हैं जिन पे हम बोलते हैं, क्योंकि जो राष्ट्र के लिए नहीं जी सकता तो उसका जीना बेकार है। और ये पार्टियां जो कर रही हैं इतना बड़ा, देखिए समाजवादी party आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश देती है, क्या सुना आपने?
हम्म।
मतलब हिंदुस्तान ने हिंदुस्तान के बाहर नहीं सुना होगा, माननीय न्यायालय को टिप्पणी करनी पड़ी। तो इस तरह की जो सोच की पार्टियां हैं उनको आज खास तौर पर जो सनातन धर्म को मानने वाले लोग हैं या हिंदुस्तान में जो अन्य ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि देश मेरा है, राष्ट्र विश्वगुरु बने, वो लोग किसी कीमत पर बर्दाश्त नहीं कर सकते। और कांग्रेस लगातार जिस तरह के नैरेटिव सेट करने की कोशिश की कि आरक्षण समाप्त हो रहा है, bjp समाप्त कर देगी, जातियों को लड़ाने की कोशिश की गई, वो जनता अब समझ चुकी है। इसलिए हरियाणा में इनकी दुर्गति हुई।
हम्म।
और कांग्रेस को जो मैंने महात्मा राष्ट्रपिता गांधी जी का सपना था उसको पूरा करने का काम भी भारतीय जनता party कर रही है।
आपने एक बयान दिया था कि जब वो जूस वाला प्रकरण हुआ था, जो जूस के अंदर मानव मूत्र मिला रहा था, कि लोनी से अपनी दुकान बंद करके आप दिल्ली ले जाओ, दिल्ली में जूस आप बेचो। क्या दिल्ली में हिंदू नहीं रहते?
नहीं, बात हिंदू की नहीं है। दिल्ली में बहुत लोग रहते हैं। मैंने ये भी कहा था कि मुस्तफाबाद चले जाओ, वहाँ उनके समाज के लोग ज़्यादा रहते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये आपने नहीं सुना पूरा। मैंने नहीं कहा कि डिफेंस कॉलोनी जाओ, तो वहाँ जाओ, वहाँ के लोग हैं तो वहाँ जाइए।
हाँ।
लोनी में जूस की ज़रूरत नहीं है, ये जूस पीने वाले सब दिल्ली में ज़्यादा रहते हैं, तो दिल्ली में चले जाएँ, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ।
आप बताइए ये क्या बर्दाश्त करने लोग योग्य बात है? डासना में जो महंत ने कहा कहा, लेकिन वहाँ पथराव करा दिया। एक समाज पूरे देवादिदेव महादेव और महामाई जहाँ साक्षात बैठे हैं, जहाँ भगवान परशुराम जी ने तपस्या की हो, वहाँ पत्थर फेंक देंगे हमारे रहते हुए।
हम्म।
मतलब हम सनातन धर्म को हम हजारों साल इस देश की रक्षा की है, उसके
विधायक जी सवाल मेरा यही है आपसे हाँ। कि आपकी पुलिस है रोकने के लिए, पुलिस मोर्चा ले उनसे, आप लोगों ने वहाँ महापंचायत कर दी, माहौल पूरा बिगाड़ने का प्रयास किया। मतलब पुलिस ने मना मना किया था कि महापंचायत नहीं होनी, फिर भी आप महापंचायत आपने कर दी वहाँ पर।
नहीं, पुलिस ने अरेस्ट क्यों नहीं किया? पुलिस ने वहाँ एक महात्मा के साथ जो है उसको गिरफ्तार करके जो गिरफ्तार कर लिया, उसके बाद मंदिर पर पत्थर फेंके गए। तो हमने कहा एनएसए लगना चाहिए, नहीं लगना चाहिए?
महात्मा का बयान आपने आपने उस महात्मा का बयान नहीं सुना? उन्होंने पैगंबर मोहम्मद साहब के
नहीं, मैं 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 महात्मा के बयान से समर्थन ही नहीं करता।
हाँ।
जो आप कहना चाह रहे हैं मैं समर्थन नहीं करता, हाँ। लेकिन उनके लिए अगर कार्रवाई आप चाहते हैं तो आपके लिए डीएम से लेकर कमिश्नर और मुख्यमंत्री जी तक जाने का रास्ता है। आप किसी मंदिर पर जाकर हमला करेंगे और ये इंटेलिजेंस की रिपोर्ट में आया है कि वहाँ महात्मा की हत्या होती और जो वहाँ रामायण सुन रहे थे उनको मारा जाता, तो पुलिस ने तो वहाँ जो शुरुआत में उन्हें रोकने का काम किया। तो मैंने कहा भी था कि कठोर कार्रवाई करनी चाहिए, एनएसए लगना चाहिए, नहीं लगाया। तो जब यहाँ पुलिस जो है अगर नहीं जगती है तो उसके लिए समाज ने, हिंदुओं ने वो आह्वान किया, मैंने नहीं किया।
हम्म।
जब हिंदुओं ने आह्वान किया तो मैं तो उनसे अलग नहीं हूँ। तो तब मुझे ये लगा कि पुलिस लाठीचार्ज करके यहाँ का माहौल बिगाड़ना चाहती है, तो मैंने तो उल्टे सरकार का सहयोग किया वहाँ जाके। सरकार को कहीं ना कहीं अगर वहाँ कुछ लोग मर जाते या हिंदू मुस्लिम दंगा होता तो वो एक तरह से सरकार का सहयोग ही था। और मैंने मुख्यमंत्री जी ने एक बड़ा काम किया कि सब के सब लोग जो अरेस्ट हुए, जिनको पुलिस ने जिनके साथ जाति की बंद कर दिया था, उनको रिहा किया और पंचायत शांति से हुई और जिन पर कार्रवाई होनी थी कार्रवाई भी हुई, लेकिन अभी भी जो उसमें पुख्ता कार्रवाई होनी चाहिए वो नहीं हुई है।
हम्म। हम्म। लोनी का एक बयान मुझे आपका याद आ रहा है कि लोनी की जनता के लिए आप काफ़ी कुछ करते हैं। वैसे एक वहाँ पर रेड हुई थी, बिजली के अधिकारियों ने रेड की थी और गांव वालों की उनसे कुछ बहस हो गई। फिर आपने बयान दिया कि ऐसे बिजली वाले अधिकारियों को पीट पीट कर मार देना चाहिए मौके पर, और आपके बस की बात नहीं है तो मैं आके मारता हूँ उनको।
नहीं, आप
ये तो बड़ा अजीब सा बयान था आपका।
ऐसा नहीं है, आपने पूरी बात को सुना नहीं।
हाँ।
वो बिजली अधिकारी नहीं थे, वो लोग थे माफिया, अपराधी थे।
हाँ। हाँ।
और उन्होंने अपने आप को बिजली वाला बता करके जो हमारी वहाँ बहन एक स्नान कर रही थी, बाहर से कुंडी लगा के उनके घर में वहाँ से पैसे लेके निकाल के, तो लुटेरे थे वो, बिजली वाले नहीं थे।
हम्म।
बिजली वाला बता करके कि चेक करने आए हम बिजली वाले हैं, और वो थे अपराधी, बाद में पकड़े गए वो।
हम्म। हम्म।
तो जो अपराधी है वो घर में घुस जा रहा है, कुंडी लगा करके लूट कर रहा है, तो लुटेरा जो अचानक दिल्ली, क्योंकि मेरी विधानसभा से सटी हुई है, और दिल्ली के अंदर जो दिल्ली के बॉर्डर्स हैं सब पर रोहिंग्या और बांग्लादेशी इतनी बड़ी संख्या में कि आप निकल नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
दिल्ली की स्थिति खराब है। सबसे ज्यादा अगर बारूद के ढेर पर आज हिंदुस्तान में कोई प्रदेश है तो दिल्ली है। दिल्ली कभी भी जल सकती है, मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूं। दिल्ली के अंदर दस लाख से ज्यादा रोहिंग्या और बांग्लादेशी जो दंगे जितने होते हैं सब वही उनके नाम आते हैं।
हम्म।
पूरे दिल्ली को चारों तरफ से घेर लिया गया है। तो उन लोगों में वो आकर के जिस तरह से वहां घर में घुसे और वहां लूट करके ले गए, तो मेरा बयान उनके लिए था, बिजली वालों के लिए नहीं था।
अच्छा, मैं एक बात आप पर आपकी कहना चाहूँगा, आप ये आपके कई बार बयान आए सनातन को लेके और ख़ासतौर पर जो हिंदू मंदिर हैं हमारे आपके लोनी में, गाज़ियाबाद के अंदर, वहाँ कई ऐसी घटनाएं हुई हैं कि वहाँ पर कुछ मुसलमान हिंदू बनकर रहते थे और ये भी खबर सामने आई थी कि जो महंत नरसिम्हानंद हैं उनकी हत्या करने की नीयत से वो लोग मंदिर में आए थे और कुछ लोग बाकी मंदिरों में कलावा पहनकर जाते हैं, नाम बदल कर जाते हैं। तो ऐसे लोगों के खिलाफ आपने काफ़ी बयान दिया था, लेकिन ये कैसे, इसका हल क्या होना चाहिए इसका?
देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है। मैं जो सोसाइटीज़ हैं अब उनके अंदर भी एक नई प्रकार का जिहाद शुरू हुआ है।
हाँ। हाँ।
वहाँ एक मकान फ्लैट लेते हैं ऊपर किराए पे, और किराए पे लेकर के वहाँ शुक्रवार के दिन सैकड़ों लोग आते हैं।
हाँ। हम्म।
अभी जो क्रॉसिंग में हुआ प्रकरण, जय श्री राम बुलवाया नहीं गया, पुलिस मानती है, लेकिन पुलिस ने भ्रष्टाचार करते हुए, बेईमानी करते हुए एक उद्योगपति को जेल भेजने का काम किया, जिस पे मुझे जाना पड़ा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
ऐसे ही भारत सिटी में भी वहाँ भी लोगों को, बच्चों को, जो महिलाएं हैं, जब उनके पति ऑफिस चले जाते हैं तो वहाँ जाकर के उनको समझाते हैं, मिसगाइड करते हैं और वहाँ लव जिहाद का ये सब कोशिश करने की प्रयास किया, वो पकड़े गए। क्योंकि लोनी में तो हम लोग जागरूक हैं पूरी तरह और चारों तरफ भी नज़र रखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इनका मंदिरों में जाना, मंदिरों में जा कर के जो हमारी बेटियां जाती हैं वहाँ, जो हमारी बहनें जाती हैं वहाँ जा कर के उनको सम्मोहन करना, कुछ जिस तरह का ये पढ़ने का तंत्र मंत्र भी कर देते हैं, ऐसा सुनने में आया है, तो ये सब करते हैं।
हम्म।
तो इनके लिए देखिए, मंदिरों में हम नहीं कहते कि मंदिर में लोग ना जाएं, लेकिन जिस मानसिकता के साथ जा रहे हैं, लव जिहाद के साथ जा रहे हैं, तो उनके लिए तो कहीं ना कहीं पहचान की जरूरत है।
हम्म।
अब तिलक भी लगा लिया और कलावा बांध लिया, अब इसमें क्या करें हम?
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए कोई व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि वो पता चले कि कौन है भाई, या तो उनसे कोई ना कोई मंत्र बुलवाया जाए जिसको आमतौर पे जो हिंदू समाज के लोग बोल सकते हैं, और अगर मंत्र नहीं बुलवा सकते तो कहीं ना कहीं चेक करना चाहिए ना।
क्या व्यवस्था होनी चाहिए? हम्म। हम्म।
अब तलाशी तो बाहर भी तो होती है, देखना चाहिए कि हिंदू का मुसलमान है।
हम्म। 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 ये किस तरह की तलाशी की बात कर रहे हैं आप ये?
अरे भाई, तलाशी का पता चल जाता ना हिंदू मुसलमान कौन है।
हाँ, तलाशी कैसे?
खतना खतना है कि नहीं है ये तो सब आप जानते हैं, मुझसे क्या पूछ रहे हैं आप भाई? तलाशी लेंगे पता चल जाएगा। जिस पर डाउट हो ऐसे व्यक्ति को चेक करना कोई बुराई नहीं है।
हाँ।
और ये व्यवस्था मंदिरों में कराने जा रहे हैं। लोनी में जो ये घटनाएं आई, हालांकि वहाँ हम मुस्तैद हैं, हमारे सब कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के ध्यान रखते हैं, जो वहाँ के नागरिक हैं ध्यान रखते हैं, लेकिन फिर भी कोई घटना ना हो तो उसको चेक करना जरूरी है।
विधायक जी, मुझे ये बताइए आप कि आपको डाउट कैसे होता है? वो ऐसे कोई मंदिर में कोई पहरेदार तो होते नहीं है कि मंदिर में तो बहुत ही श्रद्धा भाव से कोई भी जाता है, तो मंदिर में डाउट करने वाली चीज़ कहाँ से आ गई?
देखिए, जब ये तमाम जिहाद चले कि कहीं थूक जिहाद है, कहीं मूत्र जिहाद है, कहीं लव जिहाद है, कहीं गाय काटी जा रही है, तो तब लोनी के अंदर स्थिति ऐसी है कि लोनी में शांति रहे, पूरी तरह रामराज कायम रहे, तो ये चेक करना भी बहुत ज़रूरी है।
हाँ। हम्म।
एक भी घटना घटेगी तो हमारे लिए बहुत ख़राब होगा। इसलिए ये व्यवस्था हमारे कार्यकर्ता करते रहते हैं। हमारे कार्यकर्ता तो स्टिंग ऑपरेशन भी कर लेते हैं अधिकारियों का।
हम्म।
जो अधिकारी, देखिए लोनी में भ्रष्टाचार नहीं है और जहाँ की शिकायत आई तो वहाँ हम अड़ते हैं, इसलिए कई बार लगता है कि हम मुख्यमंत्री जी के खिलाफ हैं, जबकि हम मुख्यमंत्री जी का ही काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हर विधायक को करना चाहिए।
अच्छा विधायक जी, ये बताइए कि जो मुसलमान मंदिर के अंदर अपना नाम बदल कर जाते हैं, अपना धर्म बदल कर जाते हैं, उनकी मंशा क्या हो सकती है मंदिर में अंदर जाने की?
कुछ नहीं होती है, वो बहन बेटियों के साथ चक्कर में वहाँ घूमते हैं और क्या करते हैं वो।
हाँ।
वो लव जिहाद है सीधा, या कहीं जाकर के जो बदतमीजी ये कर रहे हैं, हो सकता है ये जाएं दूध चढ़ाने में भगवान उसमें मूत्र डाल के चढ़ा दें, इनका कोई भरोसा है?
हाँ। हम्म।
भाई भगवान को ये अपवित्र करने के लिए, खंडित करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कहीं तक भी गिर सकते हैं।
हम्म।
जो जूस में मूत्र मिला रहा है, पुलिस के जहां अपने डीसीपी बैठते हो, एसीपी का लगातार वहां जहां ऑफिस है हमारा, वहां पुलिस वाले भी जूस पीते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो वहां नहीं डरते तो वो मंदिर में जाके कर सकते हैं। मंदिर में वो जल में कुछ मिला के चढ़ा दें तो उनका पहचान नहीं होना चाहिए।
हम्म।
भाई जो हमारा जो प्राण प्रतिष्ठा हमने की है, और साक्षात अगर कोई मंदिर है, अगर मूर्ति है तो मूर्ति नहीं है, पत्थर नहीं है, वो वो साक्षात जीवंत भगवान है।
हम्म।
और उनके वो जाकर के अपवित्र करने का प्रयास कर दे, उसको भगवान जो सजा देंगे वो तो देंगे बाद में, लेकिन तत्काल तो मंदिर का खंडन ना हो जाए, मंदिर खंडित ना हो जाए, तो ऐसे राक्षसों के लिए तो देखिए व्यवस्था करनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
ये केवल काम पुलिस का नहीं है, समाज की जिम्मेवारी है। और समाज की जिम्मेवारी के साथ ही हम अजगर सेना से संघर्ष करते हुए, आज भी संघर्ष करते हुए लोगों के लिए हम विधायक नहीं मानते अपने आप को, हम तो अपने आप को एक साधारण कार्यकर्ता मानते हैं समाज का।
हम्म।
तो हर प्रकार की जिम्मेवारी हमारी है कि जो सनातन को मानने वाले लोग हैं उनका धर्म भी सुधरे, उनकी तरक्की भी हो, उनका विकास भी हो और उनकी जय जयकार भी हो।
हम्म।
अब हमारी सरकार में नहीं होगी तो कब होगी?
हम्म। आपने, आपको लगता नहीं कि आपने बहुत बड़ा विवादित बयान दे दिया है कि मंदिरों के बाहर उनका खतना चेक होना चाहिए, मतलब एक नई व्यवस्था आप लागू कर रहे हैं और आपने कहा कि आपके लोग कराएंगे भी इस तरह की।
क्या नहीं, सबका नहीं है जो डाउटफुल है, हमारे यहाँ सब नजर रखते हैं।
हाँ। हाँ।
ये कोई कहीं हो ना हो, देखिए लोनी की जिम्मेवारी मेरी है, बाकी माननीय योगी जी जाने जाते हैं कठोर डिसीजन के लिए। उन्होंने सब जगह, ऐसा नहीं है, कार्यकर्ता मुस्तैद हैं उत्तर प्रदेश में, हमारे माननीय विधायक माननीय मंत्री भी सब ध्यान रखते हैं, क्योंकि हम जब दूसरे को कोई पीड़ा नहीं पहुंचाना चाहते धर्म के आधार पे, एक भी हिंदू ऐसा नहीं है कि कहीं मस्जिद में जाके और झूठ बोल करके गंदगी कर देगा, या किसी के आज तक एक उदाहरण नहीं है कि कहीं किसी के जूस में कैसी हरकत कर देगा।
हाँ। हम्म। हाँ।
तो एक जो साजिश चल रही है इंटरनेशनली, अंतर्राष्ट्रीय साजिश है, कोई छोटी मोटी बात नहीं है। इसके लिए बहुत बड़ी फंडिंग है, मोटरसाइकिल दी जा रही है, उनको कपड़े दिए जा रहे हैं कि जाइए मंदिरों में ये सब नरक करिए।
हम्म। हम्म।
तो ये तो अगर माने मोदी जी नहीं आते तो पूरा देश जो है जालीदार टोपी पहने होता।
हम्म।
सांप्रदायिक लक्षित हिंसा अधिनियम हो, चाहे वक्फ संपत्ति का अधिनियम हो, ये ऐसे अधिनियम थे कि हिंदू इस देश के अंदर कश्मीर की तरह कहीं शरणार्थी होता।
हम्म।
अच्छा विधायक जी, आपने कहा कि लोनी में आपका ही सिस्टम लागू है कि लोनी के जो मंदिर हैं वहां पर आप विशेष चेकिंग अभियान चलाते हैं आपके लोग।
ये हमारे लोग थोड़ी हो तो सभी हमारे लोग हैं वहां तो वहां तो सभी ध्यान रखते हैं।
सिस्टम हाँ।
जो भी सनातन को मारने वाला है, जो भी पूजा करता है या नहीं करता है हिंदू, वो हमारे लोनी के अंदर आप जाके देखिए करके, लोनी में तत्काल पकड़ा जाता है ना आदमी, कुछ सोचता भी है उससे पहले लोग पकड़ लेते हैं।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो पुलिस से पहले तो मैं पहुंचता हूं कई जगह, पुलिस जब तक पहुंचती है, अगर कहीं कोई बवाल हुआ, अभी एक रेहड़ी वाले को, गरीब को मुस्लिमों ने पीटना शुरू कर दिया, घर घेर लिया उसका, रात के डेढ़ बजे थे, मुझे एक माँ का बेचारी का रोते हुए फोन आया, तो ऐसा उसने बताया कि मैं इस इस तरह से मेरा घर को घेर लिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब तक पुलिस नहीं गई मैं पहुंच गया वहां, तब तक वो भागे, पकड़वाए घेर के हमने जेल भी गए।
हम्म।
तो वहां भाई हमारी ड्यूटी केवल ये थोड़ी है कि हम विधायक जी हैं और आराम से ठाठ से रहेंगे।
हम्म।
मैं तो गांव में रहता हूं ना, मैं तो साधारण तरीके से रहता हूं, और मैं गोरक्षा की बात, हिंदुत्व की बात केवल कहने के लिए नहीं करता।
हम्म। हम्म।
मेरे यहाँ एक से एक खूबसूरत गाय हर नस्ल की है, मैं दूध खुद निकालता हूँ, इसलिए गांव में रहता हूँ, सबसे मिलता हूँ।
हम्म।
सुबह छह बजे तो मैं सुबह लोग आने लगते हैं मेरे यहाँ।
हाँ।
तो हमारे लिए देखिए जनता ही भगवान है, या तो भगवान महादेव और जनता है। जो पार्टी ने काम दिया है, एक भी व्यक्ति नाराज ना हो, सबका हम काम करें, यही तो भारतीय जनता पार्टी सिखाती है।
नहीं, आपका तो ये जो बयान है, मुझे लगता है कि अब तो आपके इस बयान के बाद हर मंदिर के बाहर एक फ्रिस्किंग बॉक्स रखना पड़ेगा जिसमें पूरी पूरी चेकिंग हो।
अब अब था आप तो इस आ, नहीं, आप तो बयान के पीछे पड़ गए इसके। अब हटा दो इस बयान को, आपको ऐसा लग रहा है कि भाई
नहीं, बयान वाली बात नहीं है, ये ये आपने बयान ही कुछ आपने ऐसा दे दिया।
नहीं, और रास्ता क्या है आप बताओ, रास्ता क्या है?
हाँ।
कला भी बांध रहे हैं आप, आप तिलक भी लगा रहे हैं, और वहां जाकर के अगर आपने वहां कुछ थूक करके ही चढ़ा दिया,
हाँ। ये बात आपने अपने मुख्यमंत्री से कही कि ऐसी संभावना व्यक्त हो सकती है, ऐसा हो सकता है।
यार हर, हर बात क्या माननीय मुख्यमंत्री जी से कहेंगे?
मुख्यमंत्री जी से आपने
मैं कमल मतलब हमें, मैं पूजा कर रहा हूं, पूजा पद्धति कैसे हो, मैं अपने धर्म को कैसे बचाऊं, तो ये विचार अगर है तो लोगों को अगर ये बताया जाए कि जो हमारे कार्यकर्ता मंदिरों में जो लोग रह रहे हैं और वहां पे जो टीम रहती है, हनुमान चालीसा की टीम है मान लिया, खाटू श्याम जी के जो मित्र मंडली है, या जो देवाधिदेव महादेव की जो कावड़ के जो संघ बने हुए हैं हमारे यहाँ, या जो बहनों के हमारे अलग अलग कीर्तन मंडलीज हैं, तो वो इतनी अवेयर हैं, कोई करता पकड़ा जाता है फिर उसको उसका इलाज भी ठीक से होता है।
नहीं, आप आप हाँ। हाँ। जी। हम्म। मेरा सवाल विधायक जी ये है कि आपके लोनी में ही सिस्टम लागू है कि भाई कोई भी व्यक्ति अपनी पहचान छिपाकर जाता है, उसको आप पकड़ लेते हैं, उसकी चेकिंग भी करते हैं।
ऐसा है जो हमसे
क्या क्या लोनी के हिंदुओं को ही ये जरूरत है कि अब पूरे उत्तर प्रदेश में, देश में सिस्टम लागू होना चाहिए ये?
नहीं, देखिए भगवान का अपमान ना हो, ये बहुत गंभीर बात आपने की है।
हाँ।
कहीं भी भूल से भी कोई मल मूत्र डाल के, थूक डाल करके भगवान को खंडित ना कर दे, स्नान ना करा दे, या इस तरह का कोई प्रसाद ना चढ़ा दे, तो ये ड्यूटी तो सभी की है।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन हमारा केवल नेटवर्क लोनी में ही नहीं है, हमारा दिल्ली में बहुत बड़ा नेटवर्क है।
हम्म। हम्म।
दिल्ली में भी हमारी टीम बहुत काम करती है, आसपास भी लोग काम करते हैं।
हाँ।
और जहाँ तक आज उत्तर प्रदेश की बात है तो माननीय योगी जी के आने के बाद हिंदुओं के अंदर एक बहुत आत्मबल आया है और वो खुद ही, मतलब ऐसा नहीं है उसे चार्ज करना, वो खुद ही चार्ज है, वो ध्यान रखता है।
हम्म। हम्म। नहीं, मेरा कहना यह है कि क्या आप प्रदेश के मुख्यमंत्री से मिलकर इस पर अपने विचार रखेंगे? क्या ऐसा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए?
नहीं, देखिए मुख्यमंत्री जी तक तो विचार मेरे आपके द्वारा पहुंच ही जाएंगे।
हाँ।
माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे हाईटेक हैं, उनको वो एक अलग बात है कि आप मेहनत समझते हो, मेहनत है, वही बात सही है, एक पीठाधीश्वर है एक पीठ के, लेकिन लेकिन एमएससी है वो, अब भाई वो बहुत पढ़े लिखे हैं, टॉपर रहे हैं, तो मुझसे ज्यादा, मैं, मैं कह रहा हूं मुझसे ज्यादा जानकारी आपके यहाँ चैनल पे मैंने बोला है, आधे घंटे बाद मैंने मुख्यमंत्री जी के पास होगी।
हम्म हम्म। क्योंकि मैं इसलिए यह बात कह रहा हूँ क्योंकि मैं हाँ, एक वो महंत भी हैं, आप मंदिरों की बात कर रहे हैं, मंदिरों की सुरक्षा की बात कर रहे हैं, सनातन की बात आप कर रहे हैं। हाँ। हम्म।
उनको जितना प्रदेश के अंदर क्या चल रहा है, कई चीजें तो मैंने ऐसी देखी हैं <laughs> मैं देखता हूं जो मतलब व्यक्ति को बहुत चोरी से करता है, महाराज जी को पता होता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा नहीं है, भारतीय जनता party का जो सिस्टम है, जो हमारे नेता हैं, वो ऐसा नहीं है कि भाई अपना छुट्टी लगे दूसरे किसी धंधे में। एकमात्र उद्देश्य है कि प्रदेश का विकास कैसे हो, देश कैसे हमारा दुनिया में नंबर वन हो और सनातन मजबूत होगा।
हम्म।
गाय जिस दिन गाय कटनी बंद हो जाएगी, मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूं इस बात को, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आदि शंकराचार्य जितने शंकराचार्य हुए हैं, जिस दिन गाय की बूंद गिरनी धरती पे बंद हो जाएगी, गोहत्या बंद हो जाएगी और राष्ट्रमाता गाय को घोषित कर दिया जाएगा, उस दिन भारत विश्व गुरु बन जाएगा।
हम्म। हम्म।
उसमें दस साल नहीं लगेंगे।
हम्म।
ये अपने आप में, क्योंकि गाय ब्रह्मांड है, गाय कटनी बंद हुई है, कहीं कहीं कट रही है, कम है, कुछ स्टेट्स में सरकार नहीं है, उसके कारण ही ये सब अपराध और जो बलात्कार दुराचार हो रहा है, ये उसी का दुष्परिणाम है। जिस दिन गोहत्या बंद होगी उस दिन देश के अंदर जो रामराज था असली वो वापस ही आ जाएगा। और मुझे उम्मीद है जिस तरह से महाराष्ट्र में डिसीजन हुआ है, तमाम जगह डिसीजन हो रहे हैं, तो गाय को राष्ट्रमाता का दर्जा निश्चित तौर पर मिलेगा और उसके बाद देश का नक्शा बदल जाएगा।
हम्म। अच्छा विधायक जी, आप योगी से मिलते हैं तो क्या-क्या उनसे बात होती है? कभी वो हंसते हैं आपके बयानों पर कि भाई आप विधायक जी आप ये जो बयान देते हो क्यों देते हो? कभी चर्चा होती है इन इन मुद्दों पर?
देखिए, बयान के बारे में हंसने का हम कोई बयान देते नहीं।
हाँ।
उन्हें कई बार लग सकता है कि हमारा बयान कोई कठोर है, और जिस तरह से डासना का ही मसला था, महाराज जी ने चर्चा की और उन्होंने कहा भी कि भाई त्यौहार भी हैं और हमें थोड़ा ये देखना चाहिए कि जो दुष्ट है उनके लिए तो पुलिस है, कानून है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने बताया भी कि पुलिस की यहाँ गलती है, तो महाराज जी ने भरोसा भी दिया कि नहीं उसको ठीक किया जाएगा।
हम्म।
तो चर्चा तो होती है, लेकिन ज़्यादातर जो डेवलपमेंट की चर्चा है या कोई दूसरे इशूज हैं उन पर बातचीत होती है। और इस तरह के जो कोई बयान है हमारे, कोई ऐसा तो रहा नहीं कि भाई उस पर कोई महाराज जी नाराज़ हों।
हम्म।
हाँ, वो माननीय मुख्यमंत्री हैं तो स्वाभाविक है कि भाई कोई बात ऐसी होती है तो वो केवल मुख्यमंत्री जी नहीं, मान लिया कई बार केशव प्रसाद मौर्य जी, माने डिप्टी CM भी कई बार हमें डायरेक्ट फ़ोन करके बोलते हैं।
कोई बात हम्म।
तो ऐसा नहीं है, कोई विषय है, बातचीत करनी है तो अक्सर आपस में होती है। भाजपा में तो खुला लोकतंत्र है। ये जो आप कह रहे हैं कि भाई हम किसी के खिलाफ बोल रहे हैं ऐसा लगता है, ऐसा कभी नहीं है। भाजपा में अपनी बात को कहने की आज़ादी है और वास्तव में अगर लोकतांत्रिक party है भाजपा है। क्या समाजवादी party में कोई बोल सकता है?
हम्म।
बसपा में कोई बोल सकता था? कांग्रेस में नहीं बोल सकता। चमचागिरी करनी है केवल। हमारे यहाँ जो सही बात है उसको सुना जाता है party लाइन के अंदर रह के।
अगर आपकी party में सब कुछ सुना जाता है party लाइन में रहकर, तो मुझे याद है विधानसभा का वो नज़ारा कि जब आप अपनी ही सरकार के खिलाफ हो गए थे, शायद आपके ऊपर कोई लोनी में मुकदमा भी कायम हुआ था, और उसके बाद आपके साथ पक्ष के ही नहीं बल्कि विपक्ष के विधायक भी खड़े हो गए। क्या था पूरा मामला वो?
देखिए, वो फूड इंस्पेक्टर का प्रकरण है, आपको मालूम होगा।
हम्म।
वो मांस की दुकान मंदिर के बराबर में उसने अनुमति दी।
हम्म।
मैंने उसको कहा कि सपा बसपा में हमने नहीं खुलने दी, लोनी में एक भी मांस की दुकान नहीं खुलेगी अकॉर्डिंग टू एयरक्राफ्ट ऑर्डिनेंस।
हम्म। हम्म।
<laughs> उसने हमारी बात को अनसुना किया तो हमने उसको कहा ये ठीक नहीं है, हम आपकी शिकायत करेंगे।
हम्म।
तो उस पर उसने कहा जी मेरा हाथ तोड़ दिया और ऊपर अधिकारियों को जिस तरह से फीडबैक दी तो मुझ पर एफआईआर हुई। एफआईआर होने के बाद हमने गिरफ्तारी की बात की तो हमारे साथ पचासों हज़ार लोग इकट्ठे हो गए, कई जिलों की पुलिस को आना पड़ा।
हम्म।
फिर ऊपर से अब हमारे उस टाइम प्रमुख सचिव गृह अवस्थी जी थे, उनकी कॉल आई कि भाई ऐसा नहीं है, आप थोड़ा सा आपके साथ इंसाफ होगा, लेकिन नहीं हुआ, मुकदमा समाप्त नहीं हुआ। तो इस बात को हमने सदन में रखना चाहा और जब सदन में रखा तो सारे जितने साथी थे हमारे उन्हें लगा और वो घटनाक्रम हुआ कि भाई उसमें दो दिन तक हमारे साथ दो सौ पचानवे विधायक साथ में रहे कि भाई ये गलत हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो था उस टाइम।
एक विधायक अपने साथ दो सौ पचानवे विधायकों का समर्थन पा लेता है, इसके पीछे की क्या वजह मानते हैं आप?
देखिए, अब वजह तो ये है कि भाई मेरा व्यवहार सबके साथ अच्छा है एक तो, दूसरा घटना इस तरह की थी, और तीसरी बात सबको ये मालूम है कि हिंदुत्व के मामले में हम समझौता नहीं कर सकते।
हम्म।
हम राजनीति करें ना करें, रहे ना रहें, इस समाज में पैदा होना, हिंदू होना ही अपने आप में गर्व की बात है।
हम्म।
आज पूरा वर्ल्ड दुनिया में राधे राधे करते हुए घूम रहे हैं ब्रज में।
हम्म।
ईसाई जो मिशनरी चलाते थे लोग, वो सारे के सारे परिवर्तित होकर के। तो सनातन धर्म में हम जो जन्मजात पैदा हुए हैं, तो मेरे लिए गर्व की बात है कि मैं उसके लिए काम करूं। देखिए, विकास करना, लोनी में ना बिजली थी, ना सड़क थी, ना पानी थी, ना शिक्षा, ना चिकित्सा, जीरो था। गहरे गहरे गड्ढे थे, मर्डर डकैती अपना लूट होता था, भ्रष्टाचार था। उस पर चोट करने के साथ साथ कोई ऐसी नहीं है आज जो ना हो वहां। एक बारहवीं का स्कूल सरकारी नहीं था, मैंने दो चालू करवा दिया, ऐसा नहीं बनेंगे। सारे primary schools, hospitals, degree college, बेटियों का तीसरी मंजिल पर काम चल रहा है, और तमाम मेट्रो लाने से लेकर के तमाम काम हुए हैं।
हम्म।
जल निकासी के। लोनी तो आपने देखा कि जा ही नहीं सकते थे आप। जब मैं विधायक बना था तो लोनी में कहीं से भी एंट्री नहीं थी, इतने गड्ढे थे। तो उसके साथ साथ वहां का जो सनातन के लोग हैं, जो हिंदू समाज के लोग थे, उन पर कितना अत्याचार हुआ है आपको नहीं पता है, बहुत बुरे हालात थे। तो
मतलब कुल मिला के लोनी का जो जुग्राफिया है वो इसी तरह का है कि अगर आप एग्रेसिव नहीं होंगे तो लोनी नहीं चल पाएगा।
नहीं, लोनी में एग्रेसिव ना, मैं एग्रेसिव होता ही नहीं कभी।
जैसे मैंने आपका एक बयान सुना था, सी जब सीए का विरोध कर रहे थे कुछ लोग, आपने कहा था कि जो सीए का विरोध करेगा मैं उसकी खाल खींच लूंगा, बखिया उधेड़ दूंगा।
मैं <coughs> तो लोनी में कोई पत्थर फेंका किसी ने?
हाँ।
दिल्ली पूरी जली, सैकड़ों मर्डर हुए नहीं?
हाँ। हाँ।
दिल्ली मेरे बराबर में ही है। मैं तो दिल्ली में भी आशीर्वाद दिया कि वहां भी शांति हुई, तो मालूम ही होगा भाई।
हम्म। हाँ, मुझे मालूम है।
दिल्ली में भी तो मैं कहा लोगों से भाई शांति करो, सबने मेरी बात मान ली।
हम्म।
अजगर सेना ने दिल्ली में भी शांति की ना।
हम्म।
तो इसलिए लोनी में मैंने कहा था कि दो लाख आदमी की मीटिंग होगी, अगर किसी ने पत्थर फेंका। ये लियाकत और नेहरू समझौते के आधार पर मुसलमान हिंदुस्तान में रह रहा है, धर्म के आधार पर देश का बंटवारा हुआ है। अगर आप सनातन की आस्था से छेड़छाड़ करोगे, दुराचार करोगे, हिंदुओं को जानबूझ के टारगेट करोगे, लव जिहाद चलाओगे, मंदिरों में जाकर करके तुम जो वहां कलावा बांधकर तिलक लगा करके बेटियों के साथ वहां बदतमीजी करने की कोशिश करोगे, तो उस समझौते के अनुसार उसी देश में जाना पड़ेगा जो समझौता था।
हम्म। हम्म।
समझौते में स्पष्ट था कि हम यहाँ की मान्यताओं के <coughs> हिसाब से हिंदुस्तान में रहेंगे, लेकिन आप यहाँ रह करके उसके बाद जो है कह रहे हो कि ये देश मेरा है।
हम्म। हम्म।
देश जब तक मेरा, जब भारत माता की जय बोल रहे हैं, आप पाकिस्तान जिंदाबाद करेंगे, भारत में रहेंगे। ऐसी तमाम परिस्थितियां हैं जिन पर विचार करने की जरूरत है। और मुझे उम्मीद है कि अब ये समय है और सबसे अच्छा समय है कि जो लोग हिंदुस्तान में, जिन लोगों के दिमाग में ये है फितूर और जो घुसपैठी है दस के दस करोड़, उन्हें निकालने की योजना जैसे आसाम सरकार ने बनाई। उत्तर प्रदेश में जो अधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं उतना काम नहीं कर रहे, उनको निकालने की जरूरत है, तभी भारत विश्वगुरु बनेगा। और उसके लिए हम लोग जितना हो सकता है अपनी आवाज़ को हम हर स्तर पर उठाते हैं।
हम्म।
लोनी में खुद हम अभियान चलाते हैं अपनी विधानसभा में, लेकिन बहुत बड़े काम की जरूरत है।
हाँ। हाँ।
ये मुद्दा राजनीति से अलग हटके है कि जो दस करोड़ है वो हटाए जाएं, जिन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद कहा भारत में, जो लोग यहाँ लव जिहाद करने वाले सबके सब खदेड़े जाएं, समझौते में साफ है भगाए जाएं यहाँ से। बांग्लादेश में कितना हिंदुओं को मार दिया गया, कितनी बेटियों के बलात्कार हुए हैं। पाकिस्तान में दो परसेंट हिंदू नहीं बचे, जहां अट्ठाईस परसेंट थे। कश्मीर के अंदर अड़तालीस परसेंट हिंदू थे, फिफ्टी टू मुस्लिम थे, तीन दिन में काट के बराबर कर दिए। तो अब मैं फिर कह रहा हूं, माननीय मोदी जी अगर नहीं आते तो इस देश के अंदर सनातन को समाप्त करने की जो साजिश कांग्रेस ने रची थी, बिल ला करके जिस तरह की और जिस तरह की छूट थी, मतलब लोग यहाँ हिंदुस्तान के ही लोग हो सकता है शरणार्थी के रूप में कहीं और जाते और शरण भी नहीं मिलती।
अच्छा विधायक जी, ये बात समझ में मेरी आती है कि जो लोग मुसलमान हैं वो कुछ गलत काम करते हैं, लव जिहाद करते हैं, मानव मूत्र मिलाकर जूस में लोगों को पिलाते हैं, उनकी मानसिकता ऐसी, उनके खिलाफ आप हैं। लेकिन बॉलीवुड सितारों से आपको क्या दिक्कत है? शाहरुख खान से, आमिर खान से, सलमान खान से आपको क्या दिक्कत है? आप कहते हैं कि उन्होंने देश को बर्बाद कर दिया है। कैसे बर्बाद कर दिया देश उन्होंने?
आप देखते नहीं किस तरह की सीरीज वो लाई, लगातार सनातन पे चोट करते हैं।
हाँ। हम्म।
माने मोदी जी के आने के बाद थोड़ी बुद्धि ठीक हुई है, नहीं लगातार ब्राह्मण समाज को अपमानित करेंगे, हैं, गुजरों को डाकू दिखाएंगे उसमें मूवी में, ठाकुरों को जिस तरह से दिखाया जाता अत्याचारी, मतलब पूरा मतलब सनातन को तहस नहस करने के लिए एक साजिश के तहत ये लोग फिल्म बनाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और जो सीरीज कौन कौन सी जो अभी सलमान खान की पिछले दिनों आई थी, आपने देखा नहीं उसमें क्या किस तरह की नंगापन था?
हम्म। हम्म।
तो वो कोई लेवल था क्या? मतलब हिंदुस्तान में भारतीय संस्कृति की दुनिया जो पूजा करती है, दुनिया भारतीय संस्कृति को देख करके जो अंग्रेज नंगे घूमते थे, आज वो पूरे कपड़ों में साड़ी पहन करके, कुर्ता पजामा पहन करके घूम रहे हैं, <coughs> वो उसको नष्ट करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
शाहरुख खान हमेशा एंटी नेशन बोलते हैं, उनको सबसे ज़्यादा इंटॉलरेंस हो गया है, भारत में बहुत खराब है।
हम्म।
उन्होंने इतना पैसा हिंदुस्तान के या देश में रहकर कमाया, सारी मौज ऐसो आराम मिले, उसके बाद उनकी मूवी देखिए तो जो भी देश के खिलाफ बोलता है, केवल शाहरुख खान, सलमान खान और ये दूसरा कौन आमिर खान नहीं, और भी कोई जो हिंदुओं में भी इस तरह की हरकत करता है, मैं तो उसके खिलाफ भी बोलता हूं।
हम्म। हम्म।
और कई बार हमने एफआईआर भी कराई है। भाई अनुष्का शर्मा का जो पाताल लोक जो सीरीज थी उसके खिलाफ भी हमने आवाज़ उठाई, ऐसा थोड़ी है।
हम्म। उत्तर प्रदेश में अगले साल महाकुंभ होने जा रहा है। आपकी सरकार ने एक कदम उठाया कि वहाँ पर मुसलमानों की एंट्री नहीं होगी। एक तरह से इनडायरेक्ट वे में यह कहा गया कि जो मीट, मांस, मदिरा का सेवन करते हैं लोग, वो वहाँ नहीं जा पाएंगे और वहाँ ना ही उनकी दुकानें लग पाएंगी। तो इस फैसले के कितने साथ हैं आप?
देखिए, ये फैसला मुझे लगता है गवर्नमेंट का नहीं है।
हाँ।
ये फैसला तो जो देखिए वो स्नान पूरी तरह से साधु सन्यासी और अखाड़ों का होता है।
हम्म। हम्म।
जो अखाड़े निर्णय करते हैं सरकार को मानना पड़ता है, इसलिए ये निर्णय सरकार का नहीं अखाड़ों का है।
हम्म।
अखाड़ों का जो सुझाव जाएगा, कुंभ तो ये सनातन के लिए है ना, अब वहां मान लिया कोई खंडित कर दे फिर वही बात आएगी, भाई खाना बनाने में ही कोई आकर के मुस्लिम ठा करके अपना नाम बदल के वहां आ जाए, घुस जाए और पूरे साधु सन्यासी जो वहां तप कर रहे हैं उनका ही भोजन खराब कर दे, तो उसके लिए तो मुझे लगता है बधाई देनी चाहिए माननीय मुख्यमंत्री जी को कि इससे कोई भी किसी तरह का वहाँ विवाद नहीं होगा।
हम्म। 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 हम्म।
वहाँ करोड़ों लोग आएंगे, अगर किसी ने कुछ इस तरह की कोशिश की और लोग अगर वहाँ, आपको मालूम है नागा सन्यासियों ने मुगलों की सेना काट डाली थी गोकुल में गोरक्षा के लिए, तो नागा संन्यासी जो हैं, जो तप कर रहे हैं, जो ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, वो एक व्यक्ति में सौ आदमी के बराबर ताकत होती है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो गुस्सा हुए तो उसमें नुकसान नहीं होगा।
हम्म।
इसलिए ये तो मुसलमानों को धन्यवाद करना चाहिए कि सरकार का डिसीजन अच्छा है, किसी तरह का तनाव ही नहीं होगा।
मतलब आपकी राय है ये डिसीजन अच्छा है। अखाड़ा परिषद ने मुख्यमंत्री जी को ये लेटर भेजा है और हो सकता है इसका अप्रूवल मिल जाए, लेकिन उससे पहले यूपी सरकार ने भी इस बात को साफ कर दिया था कि जो पुलिस वाले भी, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, जो मांस मदिरा का प्रयोग करते हैं वो उस कुंभ में नहीं जा पाएंगे। इस फैसले को आप किस तरह से लेते हैं?
देखिए, हिंदू भी अगर मांस, मुझे ये मेरी व्यक्तिगत राय है, मैं सबके लिए नहीं कह रहा, लेकिन मेरा आपके माध्यम से सारे सनातन को मानने वालों से निवेदन है कि जहाँ मजबूरी है वहाँ तो अलग है।
हम्म। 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 हम्म।
हिंदुस्तान को इतना भगवान ने दिया है, इतने अच्छे अच्छे ड्राई फ्रूट्स हैं, मक्खन है।
हम्म।
अब बताइए, मक्खन खा करके कंस जैसे जिसके नाम से दुनिया कांपती थी, भगवान श्री कृष्ण जी ने उसे मार दिया, तो मक्खन कितना ताकतवर है।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो गाय पालनी चाहिए, दूध घी खाना चाहिए, ड्राई फ्रूट्स हैं, अच्छी अच्छी सब्जियां हैं। आज तो दुनिया लौट रही है इस पर। आज तो जितने यूरोप कंट्रीज हैं वो कह रहे हैं कि शाकाहारी जो लोग हैं वही स्वस्थ रह सकते हैं, शाकाहार पर वापसी आ रहे हैं। <laughs> और हिंदुस्तान में सारी चीज़ उपलब्ध है।
हम्म।
उसके बावजूद भी अगर ये सब लोग करते हैं तो मांसाहारी लोग या जो शराब पीने वाले, मांस खाने वाले लोग, इस तरह के लोगों को तो अपने आप ही बचना चाहिए। या उस दौरान जब कुंभ होगा तो उन्हें प्रण करना चाहिए कि कुंभ के दौरान हम ये कोई भी इस तरह का आचरण नहीं करेंगे। जो जीव हत्या करता है, कोई भी है, मान लिया कोई मांस खाता है, ये तो नियम है, सृष्टि का नियम है।
हम्म।
जब पितामह भीष्म नहीं बच पाई, पितामह भीष्म ने खेल खेल में एक सांप को फेंक दिया था निकलते हुए कांटों के ऊपर, और कांटे घुसे उसके अंदर, तो सौ जन्म तक उन्होंने कोई पाप नहीं किया।
हम्म।
जब भगवान से कहा कि भीष्म जी ने भगवान श्री कृष्ण जी से कि मैंने कोई पाप नहीं किया, फिर मेरी दुर्दशा क्यों हुई, मेरे इतने बाण क्यों लगे?
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि एक सौ एक जन्म आपको याद नहीं है, आपने कांटों पे फेंक दिया था उठा के, वो कांटे घुसे, तो उसका बदला मैं अब दिया है क्योंकि तुम्हारे तप ज़्यादा थे, आपने तपस्वी जीवन दिया, कोई गलत नहीं किया, इसलिए सौ जन्म तक आपको कष्ट झेलना नहीं पड़ा।
हम्म।
और एक सौ एक जन्म में तो जब बदला, मतलब भगवान ने अपने आप को भी नहीं छोड़ा, खुद अपने पैर में बाण लगा नहीं लगा कि मैंने बाली को मारा था छुप के तो मेरे पैर में भी बाण लगा।
हम्म। हम्म।
जब कर्म से अपने आप को भी जब उन्होंने धरती पे आए तो उनका स्पष्ट संदेश है कि अगर आप बकरा खा रहे तो बकरा बनना पड़ेगा।
हम्म।
तो अगर बकरा मुर्गा बनने के लिए तैयार है बने, और अगर आपको अगला जन्म आपको अच्छा करना है, आपको अगला जन्म इससे अच्छा हो, जिस घर में मैं पैदा हुआ हूँ और अच्छे घर में पैदा हूँ और ज़्यादा मेरा नाम हो, या मैं दुनिया में कहीं भी जन्म लूँ वर्ल्ड में, तो मैं एक अच्छी जगह जन्म लूँ तो वो आपकी मर्जी है। आपको अगर कुएं में कूदना ही है तो उसे कोई रोक नहीं सकता। तो मेरा आपके माध्यम से कहना है कि जो मांसाहारी और जो शराबी लोग हैं उनसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि कोशिश करें कि उसको हम छोड़ दें, जिससे कि अगला जन्म भी हमारा ठीक हो।
हाँ, नंदकिशोर जी, आप अपनी बेबाकी के लिए बहुत जाने जाते हैं। सवाल बिल्कुल जो आपसे पूछा जाता है उसका स्पष्ट जवाब देते हैं।
2024 में जो भारतीय जनता party को यूपी में नुकसान हुआ, उसकी क्या मुख्य वजह रही?
उसकी वजह कई थी, मैंने बता भी दिया शुरू में, आपने कहा था जिस तरह से कुर्मी भाजपा का वोटर था, वहाँ सुबह सुबह किस अधिकारी ने समाजवादी party के इशारे पर पूरा सिस्टम चला।
हम्म।
अभी भी कई अधिकारी हैं इसी वजह से हमारा टकराव होता है। जो अधिकारी अच्छे हैं, जनता का काम करते हैं, अपने ऑफिस में बैठते हैं, उनसे कभी हमारा टकराव नहीं होता।
हम्म।
अधिकारी विभाग तो बहुत है, सभी विभाग से हम काम कराते हैं, कोई हम ऐसे विधायक तो है नहीं, हम एडवोकेट भी हैं और इंजीनियर भी हैं, तो हमें तो एक एक का पता है कहाँ कौन कर रहा है। लेकिन जो अच्छा काम करते हैं हम उनको ऐसा नहीं है, प्रोत्साहित भी करते हैं। लेकिन कुल मिलाकर के जो चुनाव की स्थितियाँ थी वो इसलिए विकट थी क्योंकि वहाँ लालजी वर्मा के यहाँ पुलिस चली जाती है सुबह ही, वो मैसेज चला गया सारे जो कुर्मी समाज था हमारा, दोनों चरण जो थे बाद के, उसी का नुकसान माने प्रधानमंत्री जी का जो मार्जिन होना चाहिए था रिकॉर्ड का, उसका कहीं ना कहीं ये लगा कि भाई भाजपा गलत कर रही है, संविधान को ख़त्म कर देंगे।
हम्म। हम्म।
एक हमारे ही प्रत्याशी ने ऊटपटांग बयान दे दिया, उससे बयान दिलवाया गया।
हम्म।
तो ये बात तो कभी फिर करेंगे, लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ा षड्यंत्र था। नहीं तो उत्तर प्रदेश में समाजवादी party को लड़ने के लिए कैंडिडेट नहीं मिल रहे थे और ये अचानक से पूरा षड्यंत्र हुआ।
हम्म।
इसमें कई चीज़ें हैं जिनको जैसे सम्राट मीर भोज को लेकर के गुर्जर और ठाकुरों के बीच में दीवार खड़ी करना, कुर्मी समाज को डिस्टर्ब करना, दलित समाज जो भाजपा को वोट करता था, जो माननीय प्रधानमंत्री जी दलित समाज के पहली बार, आप ये देखिए, तो भगवान श्री राम ने माँ सबरी के झूठे बेर खाए, या माननीय प्रधानमंत्री जी ने उनके पैर धोए।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर इतना बड़ा समता का जो कोई हमारे सामने ऐसा कोई महापुरुष हो और उसको भी अगर ये लोकसभा में डिस्टर्ब कर दिया हो उत्तर प्रदेश में, तो उसके पीछे कारण बहुत थे। उसके लिए तो कभी अलग से बात करेंगे। मैं अपनी बात बता,
मुख्यमंत्री जी का एक बयान बड़ा फेमस हो रहा है आजकल, बटोगे तो कटोगे। इस बयान के बाद वो पूरे देश में लोकप्रिय हो गए हैं। हालांकि लोकप्रिय थे, लेकिन इस बयान ने उनको और लोकप्रिय बना दिया है।
देखिए ये बात बिल्कुल सही है, बटोगे तो कटोगे, इसमें दो राय नहीं है। कश्मीर में लोगों ने देख लिया, पश्चिम बंगाल में आपने देख लिया कि वहाँ जब जब हम डिसीजन गलत दे रहे हैं, अगर bjp की सरकार एक बार भी पश्चिम बंगाल में आ जाए तो जो हिंदुओं के साथ रोज वहाँ यात्रा नहीं निकल सकती, खुलेआम बलात्कार हो रहे हैं, मार दिया जा रहा है, काट दिया जा रहा है, जो आतंक है वहाँ, जो कभी कम्युनिस्ट करते थे अब वहाँ दीदी कर रही हैं, तो ये समाप्त हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एकजुटता सनातन को इकट्ठा तो होना ही पड़ेगा और वो समय आ गया है। <coughs> तो माननीय योगी जी ने कहा या माननीय प्रधानमंत्री भी कह रहे हैं, भाई प्रधानमंत्री जी ने तो कहा है कि एक रहोगे तो नेक रहोगे, तो ये बात बिल्कुल सही है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसको बहुत मजबूती के साथ कहा है, तो इसलिए उसकी लोकप्रियता भाई बटोगे तो कटोगे।
हम्म। हम्म।
हम ईरान भी हमारा था, कि कई जो थी वो ईरान की थी, इराक तो अब तक हमारा रहा, अफगानिस्तान चला गया, तमाम चेचनिया से लेकर के ये सब पाकिस्तान, बांग्लादेश, कश्मीर की हालत क्या हुई है। अगर धारा 370 नहीं हटाते तो वो अलग देश बोलते थे उसको। तो ये जो हमारा बटने का जो स्वभाव रहा है हिंदुओं का, उसके कारण नुकसान हुआ है। तो अब जितना मजबूत, लेकिन मैं ये मानता हूं कि जितना यूथ के अंदर आज हिंदुत्व को लेकर के जो जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे लीडरशिप में जो भरोसा है, ऐसा युग मैं देख रहा हूँ बहुत लगभग 1000 साल बाद आया है। 1026 के बाद अब जो समय लगभग 1000 ही साल हो जाएंगे पूरे। 1000 साल में पहली बार माननीय प्रधानमंत्री जी की करिश्माई लीडरशिप में हिंदुस्तान का चाहे मुस्लिम भी है जो इस राष्ट्र को मानता है, क्योंकि मुस्लिम भी तो ज़्यादातर कोई गुजर है, कोई जाट है, कोई ठाकुर है, जो राष्ट्र को मानता है, देश को मानता है, वो एकजुट हुआ है। और ये सदी सनातन की सदी है। और मुझे उम्मीद है कि जो कश्मीर हमारा जो गया, मैं माला नहीं पहनता हूँ, मैंने प्रण किया था जब तिरंगा यात्रा हमारी कश्मीर में गई थी और हम वहाँ गिरफ्तार हुए थे कि जब तक कश्मीर पूरा भारत में नहीं आ जाएगा मैं माला नहीं पहनूंगा।
हम्म। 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 हम्म।
और मुझे उम्मीद है माननीय अमित शाह जी जिस मजबूती के साथ, देखिए माननीय अमित शाह जी जैसा क्या गृहमंत्री हो सकता था, बहुत लोग आए, सरदार पटेल साहब निस्संदेह उन्होंने भारत को एक किया, <coughs> लेकिन <clears throat> बड़ी भूमिका माननीय गृहमंत्री जी की जो भूमिका है वो अद्भुत है।
हम्म।
मतलब अंदाजा ही नहीं था कि धारा 370 हट जाएगी, और इस मजबूती के साथ कि वहाँ एक पत्थर तक नहीं फेंका। तो जो पाक अधिकृत जो कश्मीर है वो भी वापस आ जाएगा, ऐसा हमें उम्मीद है। और जो भारत माता का मुकुट कश्मीर माना जाता है, वो माँ पूरे मुकुट के साथ भारतीय जनता पार्टी की लीडरशिप में रहेगी।
विधायक जी, शो के अंत में एक दो सवाल आपसे और पूछूंगा।
जी।
जैसे कि आपने शुरू में बताया था कि आप महादेव के परम भक्त हैं, महादेव आपकी सपनों में आपकी मदद भी करते थे, और महादेव के बारे में कहा जाता है कि महादेव के की शादी में तो देवता भी आते थे, भूत भी आते थे। तो जहाँ एक तरफ आपका रिश्ता महादेव से है तो वहीं भूत से भी है। भूत भी महादेव के बड़े करीबी माने जाते थे। तो क्या वो कहानी है आपके जीवन में एक भूत की? मैंने सुना है कि आपके साथ हमेशा एक भूत चलता था और आपकी भूत से फ़ोन पर बात होती थी। हालांकि इस आज के इस आधुनिक युग में लोगों को ये बात बड़ी काल्पनिक काल्पनिक लगेगी, लेकिन क्या बात है, इस, क्या सच्चाई है इस बात में?
देखिए, मैं भी साइंस का स्टूडेंट और उसके बाद मैं भी नहीं मानता था, लेकिन एक हमारे भाई हैं, छोटे मित्र हैं, तो उनके वो बोलते थे पापा मुझसे बात करते हैं, तो मैं बोलता था पता नहीं क्या बात करते हो यार।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनके थ्रू मैं खुद मैं खुद कह रहा हूँ, उनके थ्रू उन्होंने मुझसे बात की।
हम्म।
वो मुझे बेटा बोला, मैंने कहा क्या बोल रहा है बेटा? बोला नहीं मैं इसका पापा बोल रहा हूँ।
हम्म।
तो वो बोलते थे, मेरे जहन में आया कि यह ना हो कि कहीं ना कहीं उनकी आत्मा प्रवेश करके मुझसे बात कर रही है।
हम्म।
तो मैंने थोड़ा, मुझे ख़राब लगा, मैंने फ़ोन, मुझे डर लगा, सही बात ये है, मैंने फ़ोन काट दिया।
ये आप हम्म।
दोबारा मिलाया कि गलत तो नहीं हो गया। तो उसने कहा, मैंने कहा क्या बोल रहे थे भाई?
हम्म।
तो उन्होंने बताया कि मैं पता नहीं नींद सी आ गई और मुझे पता ही नहीं क्या हुआ एकदम अचानक से। वो फिर उसके फ़ोन में आकर के बोलने लगे कि बेटे मुझे ज़रूरी बात करनी है, फ़ोन मत काटना।
हम्म।
तो मैं घबरा गया, मैंने फ़ोन काट दिया, उसके बाद बंद कर दिया। तो फिर मैं जिज्ञासा हुई तो मैं दोबारा ऑन किया, तो वो फिर बोले। उसके बाद मेरी बात होने लगी और सूक्ष्म में बात यह है, उसके बाद मैंने कहा कि जब इनके शरीर में आते हो और इनके तकलीफ़ होती है, इसको बहुत कष्ट होता है, तो आप जैसे उससे डायरेक्ट बात करते हो मुझसे भी किया करो।
हम्म। हम्म।
बोले फिर मुझे कष्ट होता है।
हम्म।
तो मैं कहा जितने समय के लिए, कम समय के लिए आते हो तो कोई संदेश देना मेरे पास आ जाया करो कम समय के लिए।
हम्म।
ये मेरी बात हुई।
हम्म।
वो मेरे साथ पास आए। उसके बाद शुरू में मुझे डर लगा, लेकिन मेरे साथ काफ़ी टाइम रहे।
नहीं, वो आपको दिखते थे?
और हाँ, मेरे साथ गाड़ी में बैठते थे।
हम्म।
मैं जब छात्र संघ का अध्यक्ष था, तो ये बात है 2006 की, तो 2005 में मेरे पास आए वो और 2006 तक मेरे साथ रहे और मेरी गाड़ी में चलते थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कई बड़ी मदद मेरी की, मतलब मेरे खिलाफ कुछ होना था या इस तरह की चीज़ें वो बताने की नहीं है, वो अलग से आपको बताऊंगा।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने कहा कि भाई मेरा समय पूरा हो गया, अब मैं जाऊंगा।
हम्म।
तो मैंने काफ़ी रिक्वेस्ट की, मतलब बहुत मित्रता होगी, तकलीफ भी मुझे बहुत हुई उनके जाने की।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा भाई मैं ऐसे ही घूमता हूँ, मेरी समाधि बनवाओ।
हम्म।
तो मैंने फिर उनकी समाधि बनवाई, हापुड़ ज़िले के रहने वाले थे, तो समाधि बनवाई उनकी और उसके बाद वो नहीं आए। तो कहीं ना कहीं देवाधिदेव महादेव के साथ जो गण है उनके, अगर मदद करनी होती है तो किसी ना किसी रूप में मदद करते हैं, अगर आप वास्तव में तपस्या कर रहे हैं।
हम्म।
मैं पूरी पूरी रात चार पहर की पूजा करता था शमशान में जब मैं स्टूडेंट था, और कई अद्भुत घटना ऐसी हैं। तो एक बार तो मेरे मन में आया कि सन्यासी होना चाहिए, और उसके बाद जब मैं जॉब लगने के बाद ये घटनाएं देखी तो ऐसा लगा।
हम्म।
तो फिर गुरुजी जो हमारे, मेरे गुरु हैं गुरु शरणानंद जी मथुरा वाले, मतलब उनका भी व्यक्तित्व अद्भुत संत है।
हम्म। हम्म।
तो गुरुजी ने कहा कि ये जो तुम सेवा कर रहे हो, गाय के लिए लड़ रहे हो, इससे बड़ी कोई तपस्या नहीं है।
हम्म।
कहीं जा कर के बैठ कर के तपस्या करना, भजन करना, इससे सौ गुना ज़्यादा अगर आप जो साक्षात जो जी गाय है, गंगा है, बेटी है, प्रकृति है, उसके लिए काम करोगे, लोगों के लिए उनकी हेल्प करोगे, तो इससे बड़ा भजन कुछ नहीं है। तो उसको हमने आत्मसात किया और कोशिश रहती है कि कोई गलत ना हो। मैं सिर्फ भगवान से और अपने कर्म से डरता हूँ, बाकी मैं डरता नहीं हूँ।
हम्म।
सही बात सबकी मानता हूँ, कोई बात बिना कारण के, बिना लॉजिक के मैं बोलता भी नहीं हूँ।
हम्म।
आप लोग कहें भले कि विवादित बोल या दूसरे बोल, ऐसा कभी नहीं होता है।
हम्म। आपने जो ये भूत की कहानी सुनाई, बिल्कुल मुझे तो एकदम अमिताभ बच्चन की वो फिल्म की याद आ गई भूतनाथ, कि जिसमें एक बच्चे के साथ अमिताभ बच्चन भूत के रूप में रहता है, उसकी मदद करता है। तो क्या उस भूत ने आपकी मदद करी?
नहीं, मेरी कई मदद की, मैं बताऊंगा अलग से।
हाँ।
मेरी लाइफ को बचाया और बहुत मदद की। और मेरे लिए तो मुझे लगता था कि भगवान ही है वो, भगवान, क्योंकि आदमी मरने के बाद आत्मा तो परमात्मा का ही रूप हो जाती है।
हम्म।
और मैंने उसको अनुभव किया, लेकिन मैं अभी ढूंढता हूँ, कोशिश करता हूँ तो अब कुछ मिलता नहीं।
हम्म।
या तो मेरा कहीं तप कम हुआ है, या अब भगवान को लगता है कि अब कोई आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
लेकिन देवाधिदेव महादेव की कृपा ये हमेशा रही कि जब जब लोगों ने कोशिश की, मैंने राजनीति में कई प्रतिज्ञाएं की हैं, उनसे मैं हटके नहीं जा सकता, मैं गलत को बर्दाश्त नहीं करता।
हम्म। हम्म।
हमारी माँ ने कहा कि बेटा अगर कहीं, मैंने बताया ना अभी आपको, किसी के ऊपर मुसीबत आ जाए, खासतौर से जहां लगता है कि किसी जो आदमी परेशान है या किसी के साथ कोई अत्याचार कर रहा है, कितना ताकतवर हो, तो वह नंगे पैर दौड़े चले जाना, उसकी मदद करना, चाहे उसके लिए जान चली जाए।
हम्म। हम्म।
तो वो मुझे शब्द गूंजते हैं कि लोग जो परोपकार के लिए या जहाँ कहीं कोई बहुत बड़ा राक्षस खड़ा है सामने और किसी को वो सता रहा है तो उसकी मदद करना चाहिए। तो उसके कारण स्वभाव कई बार लगता है कि भाई मैं जो रूल है उसके अगेंस्ट हूँ या किसी अधिकारी के अगेंस्ट हूँ। कई अधिकारी तो बहुत बड़े बेईमान हैं, अच्छे अधिकारी भी हैं, लेकिन जिस तरह से देश के लिए कुछ मुझे करना है, ये सोच पता नहीं क्या हो गया है, इस पर भी काम करने की ज़रूरत है। माननीय मुख्यमंत्री जी को बहुत काम करने की ज़रूरत है। अच्छे अधिकारी बहुत है जिनको ये बेईमान अधिकारी लाइन में आगे आने नहीं देते, एक ऐसा कॉकस बना के रखते, कोई सरकार आ जाए, आप देखते होंगे वही चार छह अधिकारी हैं, वो ही घेरा बना लेते हैं घूम फिर के। जो अच्छे आईएएस अधिकारी हैं, नए यंग ब्लड है, जिनके अंदर देश के लिए जुनून है कि मैं अपने देश के लिए काम करूंगा, तो जो उनकी एनर्जी है उसको साइड लाइन कर दिया जाता है। ईमानदार होना सबसे बड़ा पाप है आज की डेट में। सिस्टम से चलो जी, सिस्टम से चल रहे हो तो आप ईमानदार भी हो, पैसे भी लूटो, लेकिन उनके कभी भी उद्देश्य जनता की सेवा नहीं होता है। और जो जनता की सेवा के लिए लोकतंत्र बनाया गया है, अधिकारी हो या नेता हो, अगर उसके जहन में ये नहीं है कि इनके टैक्स से मुझे तनख्वाह मिल रही है, ये मेरे भगवान है, मुझे इनके लिए काम करना है, देश के लिए काम करना है, तो ऐसे अधिकारी तो वास्तव में उनको तो जो प्रूव हो जाए, प्रमाणित हो जाए, उनको फांसी होनी चाहिए कायदे में। एक दो को फांसी हो जाए देश में तो देश का नक्शा बदल जाएगा। केवल नेताओं को बेईमान जो माना जाता है ना, नेता दस बात से डरता है, मुझे चुनाव लड़ना है, मुझे पांच साल बाद, तीन साल बाद मेरी परीक्षा है, तो मुझे कोई काम मुझसे ऐसा ना हो जाए जिसके कारण मेरी इमेज खराब हो, मैं भ्रष्ट ना कहलाऊं, मेरे द्वारा कोई ऐसा आचरण ना हो जाए, किसी बहन बेटी से बदतमीजी ना हो जाए, लोग मेरे घर पे आ रहे हैं कहीं ना कहीं उनकी सेवा में कमी ना हो जाए। अधिकारी को क्या करना है?
हम्म।
अधिकारी को तो कुछ करना ही नहीं, इस तरह की परीक्षा ही नहीं है, वो तो लंबे समय तक रहना, फिर जनता से कट जाना है। तो जो लोकतंत्र में लीडर है उसका करेक्टर तो ऐसा समझिए जैसे कुंवारी बेटी का, कि उसके ऊपर कोई उंगली ना उठ जाए। इसी तरह नेता का करेक्टर होता है, <coughs> उसको जीता बेचारा, लेकिन बदनाम कौन है? नेता। और लूट कौन कर रहा है? अधिकारी। अधिकारियों की ज्यादातर पत्नियों की एनजीओ है।
हम्म।
मैंने <coughs> सदन में बोला था जब वो हुआ था मसला, तो मैंने अपने भाषण में कहा था कि इनकी पत्नियों के एनजीओ की और इनकी संपत्ति की जांच करा लो तो भारत की गरीबी समाप्त हो जाएगी।
हम्म।
भारत के अंदर ही पैसा लगाते वो कुछ करते तो अच्छी बात है, भारत के बाहर इतना पैसा भेज दिया गया है, सबने <coughs> देश के बाहर पता नहीं कौन से भागने की तैयारी है।
या तो मैंने योगी जी से डरे हुए हैं कि कहीं शिकंजे में ना आ जाए, या मैंने प्रधानमंत्री जी ने जिस तरह से काले धन पे और जो पूरा शिकंजा कसा है, बहुत से लोग यहाँ से भागे भी हैं, तो कहीं ना कहीं वो लोग डिस्टर्ब हैं, तो पैसा जो बाहर भेज रहे हैं ये बहुत बड़ा पाप है।
तो आपने मेरे शो में विधायक nand kishore gurjar को सुना, जिन्होंने अपनी पूरी कहानी बताई। हालांकि एक घंटे में पूरी कहानी आ, बताना संभव नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने बताया कि राजनीति में आने की उनकी कोई इच्छा नहीं थी, वो एक्सीडेंटली पॉलिटिक्स में आए। शुरुआत से उनको गौरक्षा का बहुत शौक था, सनातन की रक्षा करने का उनके अंदर जज्बा था और यही वजह थी कि अखिलेश यादव को वो बहुत पसंद करते थे, लेकिन अखिलेश यादव सनातन को पसंद नहीं करते थे और इसलिए इसी बात पर उन्होंने समाजवादी party छोड़ दी। इसके अलावा इन्होंने कितनी साफगोई से बताया कि ये महादेव के भक्त हैं और सपने में महादेव इनको जो क्वेश्चन पेपर होते थे वो दिखाते थे और उसके बाद में ये तैयारी करके एग्ज़ाम में पास हो जाते थे। इसके अलावा इन्होंने ये भी बताया कि वो साइंस के स्टूडेंट हैं और इनका भूत से भी रिश्ता है। दो साल तक या उससे कुछ कम समय तक भूत इनके साथ रहा, इनकी मदद करता रहा। इसके अलावा इन्होंने साफ तौर पर यह भी बताया कि मैं जो बयान देता हूँ, मेरे बयान कभी विवादित नहीं होते, मैं हमेशा सच का साथ देता हूँ और अगर सच का साथ देना विवादित है तो ऐसे बयान मैं देता रहूँगा। nand kishore gurjar जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरे शो में आने के लिए।
Thank you, thank you so much.